Hello everyone, this is Sunil Jangra, your physics educator. Welcome to the channel. तो कैसे आप सब, I hope सभी अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ रहे होंगे। तो आज इस वीडियो के अंदर यार हम करेंगे बेसिक ऑफ Physics. मींस इस वीडियो में हम करने वाले हैं बेसिक मैथमेटिकल टूल्स। अगर आप क्लास इलेवेंथ या क्लास ट्वेल्थ की Physics स्टार्ट करने जा रहे हो तो एक बार बेसिक जरूर पढ़ लेना, या फिर मैं बोल रहा हूं कि बेसिक मैथमेटिकल टूल जरूर से देख लेना, जिसमें trigonometry होगा, डिफरेंशिएशन होगा, integration होगा, ग्राफ्स होंगे, लॉग फंक्शन होंगे, ये सारी चीजें आप लोगों को देख लेनी है। देखो यार, ये जो trigonometry है, integration है, डिफरेंशिएशन है, मैथ्स के हिसाब से अगर देखा जाए, मैथमेटिक्स के हिसाब से अगर देखा जाए तो उसमें तो बहुत बड़ा सिलेबस है। हमें सिर्फ उतना पढ़ना जितना Physics में हमारे काम आने वाला है। ओके, तो आज करेंगे इन्हीं चीजों को खत्म करेंगे, trigonometry देखेंगे, differentiation, integration, graph, log function और वेक्टर्स भी यार बेसिक में ही आता है, बट उसकी अलग वीडियो आप लोगों को मिल जाएगी। ठीक है बेटा, चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। सबसे पहले मैं बोलूंगा कि यार जो हमारा टेलीग्राम चैनल है सुनील जांगड़ा सर के नाम से, फटाफट से इसको ज्वाइन कर लेना, क्योंकि आप लोगों को जो लेक्चर के नोट्स हैं, हाँ जी, जो मेरे लेक्चर के नोट्स रहने वाले बेटा जी, वो आप लोगों को यहीं पे मिलने वाले हैं। और जितने भी मेरी क्लासेस होंगी उन सब का लिंक आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा। तो मैं आप लोगों को यही बोलूँगा कि ये जो टेलीग्राम चैनल है बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा अगर आप चाहते हैं Physics के अंदर फोड़ना बेटा जी। ठीक है, और लेक्चर नोट्स के साथ साथ जो इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स होती हैं, मेरी फ्री लाइव क्लास जो होती हैं, तो उन सब का लिंक, उनकी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाती है। तो ये बहुत ज़्यादा जरूरी है आप सबके लिए, तो इसको जल्दी से ज्वाइन कर लेना। लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बेटा जी मिल जाएगा। लिंक कहाँ पे मिलेगा बेटा जी? डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को लिंक मिल जाएगा, तो वो एक बार से जरूर से देख लेना सभी। ठीक है, चलिए तो अभी स्टार्ट करते हैं यार trigonometry से। हम सारी चीजें कवर करेंगे यहाँ पे, trigonometry देखेंगे, differentiation, integration, log function, graph सबको देखने वाले हैं, और Physics के हिसाब से देखेंगे, मैथ्स के हिसाब से नहीं, जितना Physics में यूज होगा उतना हमें पता होना चाहिए। तो अभी स्टार्ट कर रहे हैं trigonometry से। ठीक है, तो क्या होता है यार trigonometry? ठीक है, देखो यार trigonometry सिंपल भाषा में बताता हूं तुम्हें कि trigonometry में हम क्या करते हैं कि हम ट्रायंगल के साथ डील करते हैं, ट्रायंगल की साइड्स के बारे में स्टडी करते हैं, उनकी साइड्स के रेशियो के बारे में स्टडी करते हैं, ट्रायंगल के बन, बीच में बनने वाले एंगल्स की स्टडी करते हैं। ठीक है, तो trigonometry is the is one of the most या इंपॉर्टेंट बोलो important branch of mathematics which deals with the relation of side and angle of triangle and also with the relevant function of any angle। ठीक है, मतलब बस आप लोगों को एक आइडिया होना चाहिए कि trigonometry क्या करती है। ट्रायंगल में जितनी भी साइड्स हैं उनकी स्टडी, मतलब उनके रेशियो की स्टडी, उनमें बनने वाले जितने भी एंगल हैं और एंगल से रिलेटेड जितने भी फंक्शन हैं उन सबकी स्टडी हम यहाँ पे कर रहे होंगे। अब हमारे पास जो इंपॉर्टेंट चीज आती है वो आती है यार एंगल क्या होता है, what is the angle. ठीक है, हमारे पास आती है कि एंगल क्या होता है। देखो आप क्या करो यार, किसी चीज को यहाँ पे रखो ऐसे और उसको ऐसे रोटेट करो।
ठीक है। तो ये जो मान लो आपने स्टार्टिंग पोजीशन यहाँ पे रखी है ऐसे, और ये बॉडी मान लो ये आपका ओ मतलब वर्टेक्स है, और ये अभी किसी बॉडी की पोजीशन ए है, ये बॉडी अभी यहाँ से चल के यहाँ पे आ गई, रोटेट होके यहाँ पे आ गई है बेटा जी, ठीक है। इसको हम बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं इनिशियल साइड, इसको हम बोलते हैं बेटा जी इनिशियल साइड, ओके। और जो दूसरी साइड है उसको हम बोलते हैं टर्मिनल साइड। ये क्या है हमारी टर्मिनल साइड है, ठीक है। ये कौन सी साइड है बेटा, टर्मिनल साइड है। तो यहाँ पे हुआ क्या है कि ऑब्जेक्ट यहाँ से यहाँ रोटेट हुआ है, मतलब यहाँ से यहाँ गया, रोटेट करके गया। तो भाई यहाँ पे जो ये अमाउंट ऑफ रोटेशन परफॉर्म हुआ है उसको मेजर करना, उसको मेजर करना, ठीक है। मेजर ऑफ एन एंगल क्या है, is the amount of rotation performed, कि कितनी यहाँ पे रोटेशन हुई है वो होता है एंगल। मतलब या फिर आप ऐसा बोल सकते हो कि भाई इनिशियल साइड से टर्मिनल साइड जाने में जितना रोटेशन हुआ, इनिशियल साइड मतलब जहां से स्टार्ट कर रहे हो, जहां पे रुक रहा है वो टर्मिनल साइड, इनिशियल साइड से टर्मिनल साइड जाने में जितना रोटेशन हुआ वो बोलते हैं हम क्या, एंगल बेटा जी। वो क्या बोलते हैं हम, एंगल बोलते हैं। अब एंगल दो तरीके से नोट किए जाते हैं, जैसे कि आप सबको पता होगा, आपने कभी भी देखा होगा कि कभी एंगल को पॉजिटिव बोल दिया जाता है, कभी एंगल को नेगेटिव बोल दिया जाता है बेटा, है ना। तो ये पॉजिटिव कब बोला जाता है, कब नेगेटिव बोला जाता है, उसको देख लीजिएगा। देखो हमारे पास दो चीजें आप लोगों को याद रखनी है, initial side, terminal side, initial side, terminal side बेटा जी। जब आप इनिशियल साइड से एंटी क्लॉकवाइज जा रहे हो, जब आप इनिशियल साइड से टर्मिनल साइड की तरफ जाना है बट एंटी क्लॉकवाइज जब जाओगे तो आप लोग उस एंगल को क्या बोलोगे बेटा, पॉजिटिव एंगल बोलने वाले हो। क्या बोलने वाले हो, पॉजिटिव एंगल बोलने वाले हैं, ठीक है। मतलब यहाँ पे ये बॉडी यहाँ से चल के यहाँ जा रही है तो ये पॉजिटिव एंगल को कवर कर रही है। अगर मान लो ये बॉडी नीचे की तरफ जाती है, इनिशियल साइड से नीचे की तरफ जा रही है, इनिशियल साइड ये रही, ये हमारी टर्मिनल साइड है, तो ये नीचे की तरफ जा रही है, तो ये कौन सा एंगल होगा उस टाइम पे, मतलब जब बॉडी का रोटेशन जो है इनिशियल साइड से इस तरीके से हो कि वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जा रहा है, सॉरी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, यहाँ पे मैंने शायद उल्टा बोला है, देख लेना, यहाँ पे क्या होगा, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन होगी। जब एंटी क्लॉकवाइज चल रहे हैं तो पॉजिटिव बोलेंगे एंगल को, और जब क्लॉकवाइज चलेंगे तो, जब क्लॉकवाइज चलेंगे तो उस टाइम क्या बोला जाएगा, नेगेटिव एंगल बोला जाएगा, ठीक है। आप इनिशियल साइड पे हो, इनिशियल साइड पे वहां से टर्मिनल साइड की तरफ जाना है, अगर आप चल रहे हो क्लॉकवाइज तो एंगल नेगेटिव, अगर आप इनिशियल साइड से एंटी क्लॉकवाइज जा रहे हो किसकी तरफ, टर्मिनल साइड की तरफ, तो वो पॉजिटिव होगा, ठीक है। तो दो एंगल होते हैं, पॉजिटिव नेगेटिव, इस तरीके से मेजर करते हैं। अब इनको जैसे कि यार कोई भी चीज़ है, जैसे कि मास है तो उसको आप किलोग्राम में नोट करते हो, अगर लेंथ है तो उसको मीटर में, सेंटीमीटर में, फीट में, इस तरीके से नोट करते हो। वैसे ही एंगल को भी मेजर करने के दो तरीके हैं, एक होता है डिग्री मेजर और एक होता है बेटा जी रेडियन मेजर।
ठीक है, इसको पढ़ते हैं कि what is the degree measure. Degree measure क्या होता है। देखो ध्यान से सुनो कि डिग्री मेजर का मतलब क्या है। ये बॉडी यहां थी ए पोजीशन पर, ये घूम के ऐसे पूरी उसी बी पोजीशन पे आ गई है। देखो बी ए से चली और ये यहां पे आके ऐसे आ गई, ठीक है। मतलब इनिशियल साइड यहां से चल के चल के चल के और वापस उसी साइड पे आ गई है। फाइनल मतलब टर्मिनल साइड भी वही है और इनिशियल साइड भी उसकी वही है। मतलब कहने का मतलब उसने पूरा एक चक्कर लगा दिया। तो यहाँ पे डिग्री मेजर में बोला गया कि जो 360 डिग्री है, मतलब एक जो चक्कर है, जो एक रिवॉल्यूशन है, उसको 360 डिग्री बोला गया, ठीक है। अब अगर मुझे एक डिग्री निकालना है तो एक डिग्री का मतलब है कि एक बटा में 360, मतलब कोई भी एक पूरा चक्कर, जो एक पूरा रिवॉल्यूशन हुआ है, रिवॉल्यूशन हुआ है, उसका 360वां हिस्सा क्या कहलाएगा बेटा जी, डिग्री कहलाएगा, एक डिग्री कहलाएगा। समझ में आया? अगर कोई बोले कि भाई डिग्री क्या है, तो डिग्री में तुम क्या कर रहे हो कि भाई कोई भी रोटेशन है उसका हिस्सा बता रहे हो, आप उसका हिस्सा बता रहे हो, ठीक है। और एक डिग्री का मतलब क्या होता है, एक डिग्री का मतलब है कि जो एक पूरा चक्कर लगा है, एक रिवोल्यूशन लगा है, उसका 360वां हिस्सा इस वन डिग्री कहलाता है, ठीक है। समझ लेना कि एक रिवोल्यूशन जो एक पूरा चक्कर होता है वो 360 डिग्री के बराबर होता है। कुछ और चीजें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है, जैसे कि एक डिग्री का मतलब क्या होता है, एक डिग्री is equal to साठ मिनट। ये जो 60 के ऊपर मैंने सिंगल लगाया है, ये जो मैंने 60 के ऊपर मैंने ये सिंगल लगाया है, तो बेटा जी यहाँ पे ये ये जो सिंगल लगाया है, ठीक है, ये मिनट को शो कर रहा है। अगर मैं डबल लगाऊंगा तो सेकंड को शो करेगा। तो एक डिग्री is equal to साठ मिनट, और अगर एक मिनट की मैं बात लिख रहा हूं तो इज इक्वल टू साठ सेकंड, तुम्हें ये तो पता ही है। तो साठ सेकंड को इस तरीके से डबल में लिखना है, ठीक है। चलो, जब डिग्री आ रहा होगा तो आप कुछ इस तरीके से ऊपर ऐसे सिंबल बना रहे होंगे जीरो टाइप का। अब उसके बाद पढ़ते हैं रेडियन मेजर क्या है। रेडियन मेजर क्या है, इसके लिए हम क्या करते हैं, एक सर्कल लेते हैं। इसके लिए हम क्या करते हैं, एक सर्कल लेते हैं। यहाँ पे हमने एक यूनिट सर्कल लिया हुआ है। यहाँ पे हमने बेटा जी क्या लिया हुआ है, एक यूनिट सर्कल लिया हुआ है, ठीक है। अब ये यूनिट सर्कल का मतलब है इसका जो रेडियस है वो वन है, ठीक है, इसका रेडियस जो है वो वन है। यहाँ पे क्या हो रहा है कि अभी ऑब्जेक्ट यहाँ पे है, इस पोजीशन पे है। अब ये रोटेट करके इस पोजीशन पे आ चुका है, मतलब ये इसकी टर्मिनल साइड हो चुकी है, मतलब ये इसकी टर्मिनल साइड हो चुकी है बेटा जी, ठीक है। यस और नो, ध्यान से देखना। डिग्री के बाद जो रेडियन मेजर आता है थोड़ा सा ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि इसमें चीजें थोड़ी सी मतलब और ज्यादा डीप में आप लोगों को जरूरत पड़ती है समझने की, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ कि जब ये बॉडी यहां से यहां पहुंच रही है, ठीक है, मान लो किसी सर्कल में ऐसे घूम रही थी, तो ये क्या कर रही है, ये जो लेंथ होती है बेटा इसको हम आर्क बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं, आर्क बोलते हैं। तो इस आर्क ने सेंटर पर कितना एंगल सबटेंड किया, ध्यान से सुनना कि आर्क ने सर्कल सेंटर पे कितना सेंटर, आर्क ने सेंटर पे कितना एंगल सबटेंड किया उसे बोला जाता है क्या बेटा जी, उसे बोला जाता है या उस एंगल को बोला जाता है रेडियन में। समझ में आया? यहां पे हम रोटेशन का हिस्सा निकाल रहे थे, यहां पे हम रोटेशन का हिस्सा निकाल रहे थे, यहां पे बात करेंगे कि आर्क ने सेंटर पे कितना एंगल सबटेंड किया है उसे बोला जाएगा, उस एंगल को बोला जाएगा रेडियन में। ठीक है, तो जब भी सर्कल की फॉर्म में या कोई आर्क जब भी सेंटर पे एंगल बना रही होगी तो उस एंगल को हम किस तरीके से लिखेंगे, theta is equal to arc upon में रेडियस हम लिखने वाले हैं। ठीक है, अब हमने यहाँ पे क्या किया बेटा जी, जो आर्क ली उसकी लेंथ भी वन है और जो रेडियस है उसकी लेंथ भी वन है, तो इसका मतलब यहाँ पे जो थीटा हमें मिल रहा है, एंगल जो मिल रहा है वो किसके बराबर है, वो वन रेडियन के बराबर है बेटा जी। किसके बराबर है, वन रेडियन के बराबर है। समझ आया, किसके बराबर है, वन रेडियन के बराबर है। ठीक है, समझ आई चीजें। तो यहां से आपको क्या चीज ध्यान में ध्यान में रखनी है, एक तो चीज ये ध्यान में रखनी है कि एंगल जो होता है वो आर्क अपॉन में रेडियस होगा, और जब आर्क के द्वारा एंगल बनाया जाएगा तो उसको हमेशा रेडियन में ही मेजर करेंगे। जब किसी रिवोल्यूशन की बारे बात होगी, उसके हिस्से की बात होगी तो डिग्री में बात करेंगे। ठीक है, जब आप बहुत सारे सम करते जाओगे तो आपको चीजें पता लगती जाएंगी। ठीक है बेटा, चलिए तो अभी यहां पे अगर ये मान लो ये पूरा एक चक्कर लगा दे यहां तक, ठीक है, तो आप बोलोगे ये इसने पूरी एक क्या कर दिया भाई, पूरी एक सरकमफ्रेंस बनाई है, तो आप बोलोगे वो टू पाई आर के बराबर होगी। किसके बराबर होगी बेटा जी, टू पाई आर के बराबर होगी। ठीक है, अब यहां पे तो हमने रेडियस को वन ही माना है, हमने रेडियस को वन माना है ना बेटा, तो इसका मतलब जो थीटा बन रहा होगा, जो एंगल बनेगा वो क्या बनेगा, वो बनेगा आर्क की जो लेंथ होगी वो क्या होगी, अगर यहां से चल के ये यहीं पे आ गया है तो इसका मतलब इसने टू पाई कवर किया क्योंकि इसका रेडियस वन है, और आर्क की लेंथ क्या हो गई बेटा जी, वो तो हमने लिख दी आर्क की लेंथ, और रेडियस लिखना है, रेडियस कितना है, वन है। तो इसका मतलब जब पूरा एक चक्कर लगता है, जब पूरा एक चक्कर लगता है तो वो टू पाई रेडियन के बराबर होता है। मतलब जब पूरे सर्कल की बात हो रही है, मतलब जब भाई अब यहां पे आर्क जो है ना, मतलब इस तरीके से कि जहां से पॉइंट शुरू हुआ वहीं पे आ गया, ठीक है, तो अब ये पूरी लेंथ जो है सेंटर पे जितना एंगल बना रही है, ये पूरा एंगल जो होगा वो क्या होगा, टू पाई रेडियन होने वाला है। ठीक है, क्या होने वाला बेटा जी, टू पाई रेडियन। तो यहां से देखो यार, यहां पे जब ये पूरा चक्कर लग गया है तो ये टू पाई रेडियन हुआ, यहां पे भी तो एक पूरा चक्कर लगा है, तो इसका मतलब जो टू पाई है, टू पाई रेडियन जो है वो किसके बराबर है, वो 360 डिग्री के बराबर है। यस और नो। और यहीं से हम रिलेशन निकाल लेंगे कि जो पाई रेडियन होगा, जो पाई रेडियन होगा वो कितने के बराबर होगा, वो 180 डिग्री के बराबर होने वाला है। अब यहां से आप एक निकालना चाहते हो, मतलब अगर एक रेडियन निकालना चाहते हो तो उस हिसाब से, उस हिसाब से कर लेना, इसको नीचे भेज देना। अगर एक डिग्री निकालना चाहते हो तो इसको इसके नीचे भेज देना। ठीक है, तो ये चीजें आप लोगों को ध्यान में रखनी है बेटा जी। ठीक है, समझ में आ गया कि एंगल किस तरीके से आप लोगों को मेजर करना है, आसान है बिल्कुल सिंपल तरीके से। ठीक है, चलिए अब आगे की तरफ बढ़ते हैं।
अब हम यहाँ पे कुछ सम है, जैसे कि आपको दिया गया है कि आपको कन्वर्ट करना है किसको, 75 डिग्री को किसके अंदर कन्वर्ट करना है बेटा जी, रेडियन के अंदर कन्वर्ट करना है। पहले देखो हमने क्या लिखा है, हमने लिखा है कि जो पाई होगा, पाई रेडियन होगा, वो किसके बराबर है, वो है 180 डिग्री के बराबर। ये हमने लिख लिया है, ये बात तो सभी को समझ में आती होगी, ये तो लिख लिया ना हमने बात, ये तो लिख लिया। अब यार ये बोला कि 75 डिग्री को आपने कन्वर्ट करना है, 75 डिग्री को कन्वर्ट करना है रेडियन में, ठीक है, रेडियन में कन्वर्ट करना है। तो इसका मतलब 75 यहाँ पे जो डिग्री है, ये एक डिग्री है भाई, इसका मतलब ये डिग्री जो है, डिग्री के लिए अब क्या करना मुझे, यहां से अगर मैं वैल्यू निकालूं एक डिग्री की, एक डिग्री की, तो उसका मतलब है कि वो होगा पाई बाय में 180, यही होगा, पाई बाय में 180 होगा। यस और नो बताओ यार फटाफट से, ठीक है। तो ऑटोमेटिकली वो रेडियन में आ जाएगा। तो यहां पे मैं क्या कर रहा हूं, 75 डिग्री को अगर मुझे रेडियन में ले जाना है तो मैं क्या कर रहा हूं, पाई बाय 180 से मल्टीप्लाई कर रहा हूं, पाई बाय 180 से मल्टीप्लाई कर रहा हूं। अब इसको कट करो, 75 और इसको कट कर दो, ये बनेगा आप लोगों के पास, 5 पे कट कर दो पहले तो, 15 आ गया यहाँ पे, ये 6 आ गया ना, हाँ ये 6 आ गया। उसके बाद इसको और कट कर सकते हो आप, 3 पे कट कर दो और यहाँ पे आ गया पाई, तो 5 पाई बाय में 12, तो 5 पाई बाय 12, ठीक है। अब यार चीजों को ध्यान से समझो यार, हमें थोड़ा सा ना कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है बहुत सारे बच्चों को कि भाई जब पाई से डिग्री से पाई रेडियन में जाना है या रेडियन से पाई में जाना है तो किस तरीके से कैसे मल्टीप्लाई डिवाइड करना है, किसको ऊपर रखूं। तो आप चीजों को समझो। मैंने क्या किया है कि 75 डिग्री मैंने लिखा, मैंने लिखा 75 डिग्री, मुझे जाना है रेडियन के अंदर। ध्यान से सुनो, मुझे किसके अंदर जाना है बेटा जी, रेडियन के अंदर जाना है। रेडियन, ये जो रेडियन वगैरह है किसमें लिखे जाएंगे, पाई की फॉर्म में होते हैं, ठीक है। तो जिसमें जाना है, रेडियन में जाना है तो उसको पहले लिख दो, है ना। मतलब देखो ना भाई सुनो, आपने 75 डिग्री लिखा, इस 75 डिग्री के बाद आपने जाना है किसमें, रेडियन में, तो आप सीधा 75 लिखो पहले और इसके साथ मल्टीप्लाई क्या करोगे, जिसमें जाना है उसको मल्टीप्लाई करोगे रेडियन में, तो पाई वन अपॉन मतलब पाई के नीचे 180 कर दो, हो गया आंसर, बात खत्म हुई। ऐसे ही अगर हम बात करें किसकी, अगर मैं टू पाई बाय फिफ्टीन को डिग्री में ले जाना चाहता हूं तो इसको भी ऐसे सोल्व कर सकते हो। देखो two pi two pi by fifteen को अब किसमें लिखना है, डिग्री में लिखना है, जिसमें जाना है डिग्री में। तो डिग्री में जो चीजें होती है वो पाई की फॉर्म में नहीं लिखी जाती, वो तो सीधा ऐसे 180 इस फॉर्म में लिखी जाती है ना। चलो तो आप लिखो सीधा टू पाई बाय फिफ्टीन, जिसमें जाना है डिग्री वाले में जाना है तो 180 डिग्री, नीचे सीधा पाई आ गया, ऐसे करेंगे, ठीक है बेटा। तो इससे ये कट जाएगा, इससे ये कट जाएगा और सीधा आप यहाँ पे क्या कर सकते हो 360, नीचे क्या कर सकते हो ये कर सकते हो 15, तो ये बनेगा आपका 24 डिग्री बनने वाला है, ठीक है। अब इसका एक और आसान तरीका होता है, आपको तो भाई सीधा सा बोला गया है कि डिग्री में जाना है, किसमें बोला गया है कि किसमें जाना है बेटा जी, डिग्री में जाना है। तो आप क्या करो, सीधी सी बात है यार, आपको पता है कि two pi by fifteen, fifteen लिखा हुआ है, डिग्री में जाना है तो आप टू बाय फिफ्टीन है, पाई को खत्म करना है, इसका मतलब जब डिग्री में जाना तो पाई को खत्म कर लो, और पाई की वैल्यू क्या होती है 180, तो सीधा 180 से भी आप मल्टीप्लाई करके और सॉल्व कर सकते हैं, ऐसे भी आप लोगों के पास आंसर आ जाएगा, ठीक है बेटा। तो मेरे ख्याल से इतना सभी को समझ में आया होगा, एक बार जल्दी से बताइए, ठीक है। चलिए अब आ जाते हैं कुछ बेसिक ट्रिग्नोमेट्रिक क्वांटिटीज है बेटा। जैसे कि मान लीजिए आप लोगों के पास जब कोई एक ट्रायंगल है, यहाँ हमने एक ट्रायंगल लिया हुआ, जैसे कि ये जो है ये एक ब्रांच हुई, ये इसकी एक ब्रांच हुई और ये इसकी एक ब्रांच हुई, किसी ट्रायंगल की, एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है, राइट एंगल ट्रायंगल है, 90 डिग्री का इसके अंदर एंगल है। यहाँ पे हमने एक एंगल बनाया थीटा, यहाँ पे एक एंगल बनाया थीटा। इस थीटा के सामने वाली जो एक, आ, आ, क्या कहते हैं ब्रांच होती है, जो लेंथ होती है, उसको हम परपेंडिकुलर बोलते हैं। उसको हम क्या बोलते हैं बेटा जी, परपेंडिकुलर, ठीक है। अब थीटा के अपोजिट ये ब्रांच बोली जाएगी, थीटा के अपोजिट ये ब्रांच बोली जाएगी, ठीक है। और थीटा के साथ में, थीटा के साथ में, या फिर बोलो कि आ, सीधा बोल दो कि ये हाइपोटेन्यूस होती है, ये क्या होती है, हाइपो क्या होती है, टीन्यूस होती है, हाइपोटेन्यूस होती है, ठीक है, ये याद रखना। और ये वाली जो साइड होगी जिसको हम बेस बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, ये है side adjacent to theta, side adjacent theta, और इसको बोलते हैं साइड अपोजिट थीटा, ठीक है। ये चीजों को याद रखना। अब इनकी जो ट्रायंगल है, ये जो ट्रायंगल बना है, राइट एंगल ट्रायंगल बना है, इनकी ब्रांच के हम क्या करेंगे, रेशियो फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। इनकी ब्रांच के हम रेशियो फाइंड आउट करेंगे। एक बार यार इसको जल्दी से नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो, मैं रब कर देता हूँ। चलो, तो भी यहाँ पे होने वाला क्या है, मैं अलग से एक पेज ले लेता हूँ। देखो अलग से एक पेज लेके इसमें बताता हूँ कि हमने बोला यहाँ पे कि ये रहा भाई आप लोगों के पास एक ट्रायंगल, ठीक है, जिसमें ये थीटा है, ये हमारा परपेंडिकुलर है, ये बेस है और ये हाइपोटेनस, ठीक है, हाइपोटेन्यूस है, ओके। तो अभी आप लोगों को ना इन ब्रांचेस के रेशियो के हिसाब से कुछ फंक्शंस लिखने हैं, या फिर बोलो कि कुछ trigonometry क्वांटिटीज लिखनी है, ओके। तो हमारे पास वो कौन कौन होंगे, एक होगा बेटा जी हमारे पास कैसे, एक होगा साइन थीटा, ठीक है, एक होगा कोस थीटा, अभी के लिए पहले ये समझो, और एक होगा टेन थीटा, ठीक है। तो साइन थीटा क्या होता है, साइन थीटा क्या होता है, कोस थीटा क्या होता है, टेन थीटा क्या होता है, इन सबको याद रखने के लिए आप लोग क्या कर सकते हैं बेटा जी, आप सीधा सा एक याद रखेंगे, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ठीक है, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ये याद रखना है, ठीक है।
ओके, अब इसमें याद रखना कि भाई इसको बोलते हैं क्या, इसको बोल देंगे सोना, ठीक है। ये भी मैंने भाई आ, बहुत सारे आ, जो टीचर्स हैं, बहुत बढ़िया बढ़िया जो टीचर्स होते हैं मैथमेटिक्स के, उनकी वीडियो से लिया है ये, मतलब ये जो ट्रिक है। सोना, इसको बोलेंगे चांदी, ठीक है, इसको बोलेंगे चांदी, ठीक है। भाई तुम्हारे लिए चीजें आसान करनी है तो ये चीजें पकड़नी पड़ती है ना, सोना चांदी, और ये लिखेंगे तोला, क्या होगा ये तोला होगा। ओके, इतना समझ में आया, सोना चांदी तोला हो गया। तो भी ये सोना चांदी तोला, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है एस फॉर साइन, हम साइन वाले फंक्शन को यहाँ पे लिख रहे होंगे, मींस साइन थीटा अगर मुझे लिखना है तो वो परपेंडिकुलर बाय में हाइपोटेनस होगा, ठीक है। इसी तरीके से जो ये चांदी का सी है, इट इज फॉर कोस, ठीक है। तो कोस के लिए हम क्या लिखेंगे, बेस अपॉन में क्या लिखेंगे, हाइपोटेनस लिखेंगे। इसी तरीके से टेन की अगर हम बात करें तो वो परपेंडिकुलर बाय में बेस होने वाला है, परपेंडिकुलर बाय में बेस होने वाला है बेटा, ठीक है। अब इनके अलावा अगर हम लिखें साइन थीटा के अलावा कोस थीटा को, ठीक है, इस यहां पे लिखे अगर सीकेंट थीटा को, यहां पे लिखे अगर हम कोट थीटा को, ये सब क्या है यार, ये जो साइन थीटा कोस थीटा ये सब हम लिख रहे हैं, तो ये ब्रांच के रेशियो करने से हमें जो चीजें मिली थी उनके नाम हमने रख दिए हैं, ठीक है। जैसे अब साइन थीटा है तो कोस थीटा अगर मुझे लिखना है, नहीं इसमें बनाओ यार कोस नहीं, कोस तो लिख लिया ना, कोसिकेंट थीटा लिखो, क्या लिखो, कोसिकेंट थीटा, ठीक है। देखो यार इसमें और इसमें इनवर्स का रिलेशन होता है, ये याद रखना कि जैसे ये परपेंडिकुलर बाय में हाइपोटेनस है तो ये हाइपोटेनस बाय में परपेंडिकुलर होता है, ये बेस अपॉन हाइपोटेनस है तो ये हाइट अपॉन में, सॉरी हाइपोटेनस अपॉन में बेस होता है, ये परपेंडिकुलर बाय में बेस है तो ये बेस अपॉन में परपेंडिकुलर होता है, ठीक है। तो आप लोग देख भी सकते हैं, देख भी सकते हैं। देखो sine theta is P by में एच और आपका जो कोसिकेंट थीटा वो एच बाय में पी है, वही है एच बाय में पी, ठीक है। इसी तरीके से अगर मैं बेस की बात करूं तो बेस इज बी बाय में एच, तो अरे हम्म बेस इज कोस की बात करूं तो बेस बाय में एच है, सीकेंट क्या होगा, इसका उल्टा होगा बी बाय, मतलब बी नीचे आ जाएगा एच ऊपर चला जाएगा, तो वही हो रहा है, बी नीचे जाएगा एच ऊपर चला जाएगा। और टेन में क्या होता है पी बाय में बी, तो यहां पे क्या होगा बी बाय में पी होगा, ठीक है। तो इस तरीके से बेटा आप सारे रेशो को याद रख सकते हैं, ठीक है। मतलब यहां पे आप लोगों को यह बोला जा सकता है कि जो साइन थीटा है वो किसके बराबर है, वो वन अपॉन कोसिकेंट थीटा के बराबर है। इसी तरीके से cos theta is equal to किसके बराबर, वन बाय में सीकेंट थीटा के बराबर। इसी तरीके से टेन थीटा जो है वो किसके बराबर है, वन अपॉन में कोट थीटा के बराबर है, वन अपॉन में कोट थीटा के बराबर है बेटा जी। इतनी बात मेरे ख्याल से सभी को समझ में आ गई होगी, ठीक है। आगे बढ़े।
जल्दी से बताइए बेटा। चलिए इसके बाद देखिए, अच्छा ये सारे नोट्स जो है बेटा आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगे, कुछ चीजें रही तो नहीं है। चलो अब आगे देखते हैं। नेक्स्ट आ जाता है यार क्वाड्रेंट रूल हमारे पास, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारे पास क्वाड्रेंट रूल। देखो तुमने बहुत बार पढ़ा होगा कि भाई ये इस इस एंगल को कभी पॉजिटिव मान रहे हैं, कभी नेगेटिव मान रहे हैं, कभी फिर से पॉजिटिव मान रहे हैं, फिर से नेगेटिव मान रहे हैं। तो उस चीज को यहाँ पे हम समझने वाले हैं, ठीक है। इसके लिए हमने क्या किया कि यार हमने जो 360 डिग्री है उसके चार हिस्से बना लिए, ठीक है। ये बनाया एक लाइन, ये बनाया दूसरा लाइन, तो ये चार हिस्से बनाए, हर हिस्से में 90 जो है वो आ रहा है, हर हिस्से में 90 डिग्री आ गया है। मतलब कुछ इस तरीके से लिखेंगे इसको कि ये जीरो से स्टार्ट होके 90 तक जाता है, फिर 90 से 180 तक जाएगा, और 180 से 270, और 270 में 90 ऐड करेंगे तो 360 पे पहुंच गया। ये समझ में आया? और हमेशा आपको पॉजिटिव एंगल अगर कंसीडर करना होता तो आपको एंटी क्लॉकवाइज चलना होता है। आपको कहाँ चलना होता है? एंटी क्लॉकवाइज चलना होता है, ठीक है। सबसे पहले देखो यार आपको यहां से शुरू करना है, इसको हम बोलते हैं फर्स्ट क्वाड्रेंट। जीरो से 90 डिग्री जो होगा, ध्यान से देखना, जो जीरो से 90 डिग्री है वो हमारा क्या है बेटा जी, वो हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट है। जो 90 से कितना है, 90 से 180 है बेटा जी, ठीक है। जो 90 से 180 है वो हमारा सेकंड क्वाड्रेंट रहेगा, ओके, वो हमारा सेकंड क्वाड्रेंट रहेगा। एक मिनट रुकिएगा, कहाँ गया, ये रहा, चलो हम्म। और बेटा जी जो हमारा 180 डिग्री होगा, मतलब 270 तक जो जाएगा स्लोट, तो वो हमारा थर्ड क्वाड्रेंट बोला जाएगा, वो हमारा थर्ड क्वाड्रेंट बोला जाएगा। जो 270 से क्या होगा बेटा जी, 270 से कहां तक होगा, 360 तक जाएगा, वो हमारा चौथा क्वाड्रेंट बोला जाएगा, वो हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट बोला जाएगा, ठीक है। ये चीज समझ में आ गई होगी। देखो होता क्या है कि जीरो से 90 के बीच में जितने भी एंगल आएंगे वो सारे पॉजिटिव होने वाले हैं, वो सारे पॉजिटिव होने वाले हैं, ये याद रखना। जीरो से 90 के बीच में जितने हम एंगल यहाँ पे कंसिडर कर रहे होंगे, या फिर बोलो कि जैसे कि मैं बोलूंगा कोई भी आ, मैंने लिखा कि साइन थीटा, ठीक है, तो वो पॉजिटिव ही रहने वाला है। या साइन 60 मैंने लिखा, साइन 30 मैंने लिखा, कुछ भी वैल्यू अगर मैंने लिखी तो वो पॉजिटिव होने वाली है बेटा जी, ठीक है। इतनी बातें मेरे ख्याल से सभी को समझ में आ गई होगी, ओके। चलो अब उसके बाद दूसरा जो क्वाड्रेंट होता है उसमें 90 से 180 के बीच में क्या होता है, सिर्फ साइन और कोसिकेंट वाले ही पॉजिटिव होंगे, बाकी सब नेगेटिव होंगे। साइन एंड कोसिकेंट वाले ही पॉजिटिव होंगे, बाकी सब नेगेटिव होंगे। इसी तरीके से जो आपका थर्ड क्वाड्रेंट है 180 से 270 के बीच में, उसमें टेन एंड कोट वाले पॉजिटिव होंगे, बाकी सब नेगेटिव होंगे। और इसमें आप सीकेंट एंड कोस वाले जो होंगे वो पॉजिटिव होंगे, बाकी सब नेगेटिव होंगे, ठीक है। सर इनको कैसे याद रखें, देखो यार इसको कुछ आप इस तरीके से लिख सकते हैं, आप इसको कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं। आप लिखेंगे कि add sugar, ये बड़ा पुराना फॉर्मूला है, ट्रिक है, हमें हमारे टीचर ने पढ़ाया, अब मैं तुम्हें पढ़ा रहा हूँ, तुम आगे कभी कोई तुम में से अगर टीचर बन जाएगा तो तुम भी यही चीज़ सिखाओगे, ठीक है। तो add sugar to coffee, add sugar to coffee बेटा जी, ठीक है। तो इसमें देखो ये जो ऐड का ए है तो ये ऑल पॉजिटिव बता रहा है, इसमें जो ये एस है ये बता रहा है कि साइन और कोसिकेंट पॉजिटिव होंगे, इसमें जो ये टी बता रहा है कि टी मतलब टेन थीटा और कोट थीटा पॉजिटिव रहेंगे, और इसमें मतलब <clears throat> थीटा नहीं मैं बोल रहा हूँ कि टेन और कोट वाले पॉजिटिव रहेंगे ये बोल रहा हूँ। और इसमें कॉफी आ रहा है तो कोस मतलब को कोसाइन वाले और सीकेंट वाले वो पॉजिटिव रहने वाले हैं, क्योंकि इन दोनों का इनवर्स रिलेशन भी होता है ना, तो वो पॉजिटिव ही रहने वाले हैं। सर इन एक्चुअल होता क्या है, ये पॉजिटिव रहते क्यों हैं, क्यों नेगेटिव रहते हैं, वो एक बार से देख लेते हैं, ठीक है, वो एक बार से देख लेते हैं हम। तो उसके लिए हमने क्या किया है यार, ये एक क्वाड्रेंट के हिसाब से हमने एक इमेज बनाई हुई है, एक डायग्राम बनाया हुआ है, ठीक है। जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे एक क्वाड्रेंट बनाया ऐसे, है ना, तो इसमें मैंने कुछ ऐसा बना दिया, यहाँ पे एक लाइन बना दी, ये मतलब एक थीटा है, तो यहाँ पे मैं इसको ट्रायंगल बोल सकता हूँ, राइट एंगल ट्रायंगल बोल सकता हूँ, ये परपेंडिकुलर हुआ, ये बेस हुआ और ये हाइपोटेनस हुआ, ठीक है। तो पहले में सबको पॉजिटिव क्यों बोला जा रहा है, इसलिए बोला जा रहा है, ध्यान से देखो, अगर मैं लिख रहा हूँ यार साइन थीटा, अगर मैं लिख रहा हूँ साइन थीटा तो उसका मतलब क्या होता है, परपेंडिकुलर बाय में हाइपोटेनस होता है। परपेंडिकुलर यहाँ पे है मींस यहाँ ये वाई एक्सिस जो पॉजिटिव वाई एक्सिस होता है, ये नेगेटिव वाई एक्सिस होता है, ये प्लस एक्स एक्सिस होता है और ये नेगेटिव एक्स एक्सिस होता है, कुछ इस तरीके से मान सकते हो। भाई ये वाला जो है ये आपका पॉजिटिव है, ये वाला नेगेटिव है, ये वाला आपका पॉजिटिव, ये वाला नीचे की तरफ नेगेटिव रहने वाला है, ठीक है, ओके। अब ध्यान से देखना सभी बच्चे, भाई जब मैंने साइन थीटा लिखा तो भाई पी भी पॉजिटिव आ रहा है, एच भी पॉजिटिव है, तो क्या दिक्कत है, सब पॉजिटिव है, ओके। अच्छा, उसके बाद अगर मान लो मैं इसमें कुछ और भी लिखूंगा, किसी फंक्शन को लिखूंगा, सारे पॉजिटिव आने वाले हैं। जैसे आपने टेन थीटा लिखा, टेन थीटा लिखा तो वो क्या होता है, हमने पढ़ा था पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, मतलब परपेंडिकुलर बाय में बेस, परपेंडिकुलर दिस पॉजिटिव है, बेस ये रहा पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव, तो वैल्यू पॉजिटिव आएगी, यस और नो, ठीक है सर। अब आ जाओ यार इस साइड, मान लो अगर मैं इस साइड की बात करूं, इस साइड की बात करूं तो ये एच हुआ, ये एंगल हुआ थीटा, इधर आप लोगों के पास परपेंडिकुलर हुआ, ये आपका बेस हुआ और ये एच हुआ ना। अगर मान लो मैं यहां पे कोस थीटा की बात करूं तो cos theta is base upon में हाइपोटेनस, यही होता है ना, बेस अपॉन में हाइपोटेनस होता है। तो बेस कैसा है भाई साहब, इधर जाओ तो नेगेटिव है, तो इधर जाओ तो क्या है, नेगेटिव है, तो इसलिए इसलिए कोस जो आता है वो हमेशा क्या आ रहा होता है, नेगेटिव आ रहा होता है, ठीक है।
या फिर मैं बोलूं कि सिर्फ साइन थीटा और कोसिकेंट थीटा ही पॉजिटिव होंगे सेकंड में, बाकी सब नेगेटिव आएंगे। इस हिसाब से हमने इन चीजों को लिखा हुआ है, बनाया हुआ है, ठीक है, ओके। अब इसके अलावा तुमने सीखा होगा कि कभी भी जब तुम लिखते हो साइन थीटा या साइन में 90 प्लस थीटा कुछ लिखते हो, या तुम साइन 270 माइनस थीटा कुछ लिखते हो, तो तुमने देखा था यार कि साइन लिखा है बट कोस में जा रहा है। तो बेटा सबसे पहले चीजों को समझो, हमारे पास पेरेंट एंगल होंगे, पेरेंट एंगल होंगे 90 एंड 270, इसी तरीके से मतलब इन एंगल को मैं बोल रहा हूँ 0 डिग्री, 360 डिग्री, 90 डिग्री, 180 डिग्री, 270, इनको मैं बात कर रहा हूँ, इनकी मैं बात कर रहा हूँ कि पेरेंट एंगल हमारे पास होने वाले हैं। जैसे कि मान लो कुछ चीजें अगर ऐसे लिखी हुई हैं, कुछ चीजें अगर ऐसे लिखी हुई हैं, ध्यान से देखना कि आपने लिखा कि साइन 90 माइनस थीटा है, ठीक है। सबसे पहली बात, जब यहां वाला एंगल 90 है, सुनो ध्यान से, जब यहां वाला एंगल 90 है, कितना है 90 है, या भाई साहब 270 है, या भाई साहब आप बोलो कि ऑड मल्टीपल ऑफ 90 है, ऑड मल्टीपल ऑफ 90 है, ऑफ 90 डिग्री है, तो हमेशा कन्वर्जन होगा। तो वही बात बोली, इसी को ही पेरेंट एंगल बोलते हैं हम, मतलब यहां वाले एंगल को पेरेंट एंगल बोलते हैं। इसने बोला कि अगर पेरेंट एंगल 90 या 270 है या ऑड मल्टीपल ऑफ 90 है तो हमेशा साइन किस में बदलेगा, कोस में बदलेगा, और कोस ले रहे होंगे तो कोस साइन में बदलेगा, ये याद रखना। टेन कोट में बदलेगा, या कोट को यूज कर रहे होंगे तो कोट टेन में बदलेगा। सीकेंट जो है वो कोसिकेंट में बदलेगा और कोसिकेंट सीकेंट में बदलेगा। तो यहां पे क्या हुआ देखो, यहां पे क्या हुआ, साइन 90 माइनस थीटा है तो भाई पेरेंट एंगल 90 आ रहा है, या फिर बोलो कि आप यहां पे ये जो 90 है एक तरीके से भाई जब भी 90 आए तो कन्वर्जन होगा, यहां पे कन्वर्जन होगा। तो ये किसमें बनेगा, 90 माइनस थीटा, मतलब आप फर्स्ट क्वाड्रेंट की बात कर रहे हो, क्योंकि आप 0 से 90, 90 माइनस थीटा मतलब पीछे ही कहीं रह रहे हो, 90 से थोड़ा पीछे ही कहीं रह रहे हो ना भाई, तो इसका मतलब आपका जो आंसर है वो पॉजिटिव ही आएगा, क्योंकि यार फर्स्ट क्वाड्रेंट में सब पॉजिटिव होते हैं। और साइन 90 माइनस थीटा तो साइन 90 मतलब ये बनेगा कोस में, तो कोस थीटा आपके पास आंसर आना चाहिए, यस और नो, ठीक है। अगर मान लीजिए आप लोगों को लिखा गया कोस 90 प्लस में थीटा अगर लिख दिया गया, तो इतना तो तय है कि कोस यहां पे 90 आ गया तो 90 है तो भी कन्वर्जन होगा किसमें, किसमें, साइन में। बट 90 प्लस थीटा है तो सेकंड क्वाड्रेंट में पहुंच गए, और सेकंड क्वाड्रेंट में कोस जो होता है, एक मिनट यहाँ पे थीटा क्यों लिख दिया, यहाँ पे थीटा क्यों लिख दिया, इसको ऐसे लिखो यार, कोस 90 प्लस थीटा, ठीक है। तो अगर देखो cos 90 plus theta, second quadrant, second quadrant में कोस नेगेटिव होता है तो आंसर आपका नेगेटिव आ जाएगा। देख लो, चेक कर लो यार, cos 90 plus theta is minus sine theta, ठीक है। आप ऐसे सारी चीजों को कर सकते हैं। अगर मान लो मैं यहां पे 360 लिख दूं, ठीक है, अगर मान लो मैं यहां पे साइन 360 डिग्री प्लस में थीटा अगर लिख दूं तो इसका मतलब क्या है भाई, ना तो 90 है ना ही 90 का ऑड मल्टीपल है, मतलब ना तो यहाँ पे 270 लिखा हुआ ना एक नब्बे लिखा हुआ, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि कोई भी कन्वर्जन नहीं होगा, साइन साइन ही रहेगा। दूसरी बात, 360 डिग्री प्लस थीटा हो रहा है, मतलब यहां से चले यहां से चले 360 डिग्री हुआ और प्लस में थीटा, ये कुछ एंगल हुआ, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में तो पहुंच रहे हैं, 360 में थोड़ा कुछ ऐड हो रहा है, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव रहेगा तो पॉजिटिव आंसर आना चाहिए। तो ये देखो sine 360 degree plus theta is positive sine theta, ठीक है बेटा। तो इस तरीके से आप हर एक चीज के लिए लिख सकते हैं। मैंने यहाँ पे मोस्टली सबके लिए बताया हुआ, 90 के लिए भी बताया हुआ, हर एक फंक्शन का साइन कोट के लिए, मतलब मैंने साइन कोस और टेन के लिए बताया हुआ, आप किसी के लिए भी फाइंड आउट कर सकते हैं, कोसिकेंट के लिए भी, कोट के लिए भी और सीकेंट के लिए भी। यहाँ पे 180 की बात हुई है, यहाँ पे 270 वाली बात हुई है और यहाँ पे 360 डिग्री वाली बात हुई है, माइनस भी प्लस, ठीक है। तो मेरे ख्याल से सभी को फाइंड आउट करना आ गया कि जब भी पेरेंट एंगल 90 या 270 हो या फिर बोलो कि ऑड मल्टीपल ऑफ 90 हो तो हमेशा कन्वर्जन होगी, लिखा जाएगा। बाकी साइन जो होगा वो हम इसके हिसाब से लगाएंगे, क्वाड्रेंट के हिसाब से, ठीक है। अगर इनके अलावा कुछ भी आ रहा है, जैसे 180 आ रहा है, 360 आ रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली, ठीक है। चलिए इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट की तरफ। नेक्स्ट आती बेटा जी हमारे पास trigonometry टेबल, जो कि आपने छोटे होते हुए पढ़ी होगी, है ना, छोटी क्लासेस में पढ़ ली होगी। इसमें क्या होता है कि हम यहाँ पे लिखेंगे sine theta, cos theta, tan theta, मतलब trigonometry जो भी रेशियोज हैं उनको हम यहाँ पे लिख रहे हैं, और उनके आधार पे जैसे कि मान लो मुझे साइन जीरो डिग्री की वैल्यू लिखनी है, थर्टी की लिखनी है, फोर्टी फाइव की लिखनी है, सिक्सटी की डिग्री की लिखनी है, ठीक है। चलो अभी तो है टाइम, नाइन्टी डिग्री की लिखनी है, वन ट्वेंटी डिग्री और वन थर्टी फाइव, वन फिफ्टी और वन एट्टी की लिखनी है। तो कैसे करते थे? मेरे ख्याल से यहां तक तो सभी को याद होगा, मेरे ख्याल से यहां तक तो सभी को याद होगा, यहां से इससे पहले पहले सारा याद हो। कैसे बनाते थे यार, मान लो देखो लिखने का तरीका क्या होता है, लिखने का तरीका क्या होता है पहले उसको देख लो। आपने किया जीरो डिग्री लिखा, 360 डिग्री लिखा, उसके बाद आपने 60 डिग्री लिखा, उसके अरे 45 भी तो है बीच में, आपने 45 डिग्री लिखा, 60 डिग्री लिखा बेटा, 90 डिग्री लिखा, है ना। तो लिखने का तरीका क्या है, आप यहाँ पे जीरो लिखो, वन लिखो, टू लिखो, थ्री लिखो, फोर लिखो, ठीक है, ओके। ये मैं किसके लिए बात कर रहा हूँ, साइन के लिए बात कर रहा हूँ। किसके लिए बात कर रहा हूँ, साइन के लिए। आप इनके नीचे फोर लगा दो, आप इनके नीचे क्या कर दो बेटा जी, फोर लगा दो, ठीक है। या फिर आप क्या करो, या फिर आप ऐसे कर सकते हो कि इनके नीचे टू लगा दो, बट उससे कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है बच्चों को, क्योंकि बाद में क्या होता है ना, जब अंडर रूट होता है वो ऊपर वाले के बजाय सबका कर देते हैं, तो आप सीधा फोर लिखो और सबका अंडर रूट कर दो।
ठीक है। तो ये क्या बना भाई, साइन जीरो जीरो, थर्टी कितना बना वन बाय टू, ये कितना बनेगा, ये इसको कट करेगा तो one by under root two बनने वाला है, it is under root three by two बनने वाला बनने वाला और ये वन बनने वाला है। तो आ गया समझ में, ठीक है। कोस में क्या होगा, कोस के लिए क्या करने वाले हैं, कोस के लिए यहां से जो वैल्यू होती है उसको यहां लिख देंगे, वन लिखेंगे, फिर इस वाली वैल्यू को यहां लिख देंगे, फिर ये तो यहीं रहेगा ही, फिर ये वाली को यहां लिख देंगे और इस वाली को यहां लिख देंगे। बताओ कोई दिक्कत, यहां तक सबने सीखा होगा। फिर उसके बाद टेन थीटा, टेन थीटा में क्या होता है, दोनों को डिवाइड कर दो भाई, ऊपर जीरो है यहाँ पे वन है, ये जीरो को डिवाइड कर रहा है वन से, तो कितना आना चाहिए, जीरो आना चाहिए या नहीं आना चाहिए, देखो जीरो आना चाहिए, ठीक है, समझ में आया। इसी तरीके से one by two, one by two को डिवाइड कर रहे हैं किससे, अंडर रूट थ्री बाई टू से, तो टू से टू कैंसिल, तो one by under root three आ गया, one by under root three आ गया बेटा, देख सकते हो आप लोग, ये रहा one by under root three, ठीक है। इसी तरीके से इसको और इसको डिवाइड करो तो कॉमन सी बात है वन आएगा, इसको और इसको डिवाइड करोगे तो यहाँ से वन अंडर रूट थ्री बचेगा, समथिंग वन जीरो इनफाइनाइट होने वाला है, ठीक है, one under root three, one under root three. ये बात सबको बताओगी, सबको वैल्यू आती होगी, इतनी सीख सीख रखी होगी, नहीं आती है तो आज सीख ली होगी, ओके। अब इसके बाद देखो यार, यहां से आप 120 लिख रहे हो, फिर एक 35 लिख रहे हो, 135, 150 और 1 डिग्री लिख रहे हो, इनको कैसे करें? देखो यार 90 से आप जा रहे हो 120 में, अच्छा 90 से आप जा रहे हो 120 में जा रहे हो, तो आप क्या करो, देखो 90 और 60 में कितना डिफरेंस है, पहले ये देखो 90 और 60 में कितना डिफरेंस है, 90 और 60 में बेटा जी 630 डिग्री का डिफरेंस है, वही यहां पे प्लस हुआ ना, 120 की अगर हम बात करें तो 90 प्लस में 30 ही लिख रहे हैं ना, तो इसका मतलब जो 60 वाली वैल्यू वो सारी यहां पे आ जाएगी, तो under root three by two, under root three by two, ये वन बाई टू है तो वन बाई टू है तो माइनस वन बाई टू आएगा, क्योंकि कोस है ना, कोस भाई 90 प्लस में जा रहा है, सेकंड क्वाड्रेंट तो माइनस आएगा, सेकंड क्वाड्रेंट तो माइनस आने वाला, तो ये नेगेटिव हो गया। इसी तरीके से ये अंडर रूट थ्री है तो ये माइनस अंडर रूट थ्री होगा। अब 135 की बात करते हैं तो वो क्या है, 135 भाई 90 से 45 पे जाओ, ठीक है, 90 से 45 में जाओ, ठीक है, क्योंकि देखो अगर आप 90 से 135 जा रहे हो तो 45 ऐड हो रहा है ना, तो ऐसी चीज ढूंढो कि उसका जितना प्लस हुआ उतने डिफरेंस में पहुंच जाओ, ठीक है, उतने डिफरेंस में पहुंच जाओ। तो 90 माइनस पैंतालीस तो यहां पे पहुंचे, सुनना ध्यान से मैं क्या बता रहा हूं, 90 माइनस पैंतालीस यहां पे पहुंचे भाई, जितना देखो प्लस जितना हो रहा है उसका डिफरेंस यहां पे पूछ लो, उसका डिफरेंस यहां पे ढूंढ लो, तो ये वाली वैल्यू, इस वाली वैल्यू को उठा के यहां रख देंगे, ठीक है, बस माइनस आएंगे क्योंकि कॉस जो है भाई वो क्या होने वाला है, 180 से पहले पहले क्या होता है, सेकंड क्वाड्रेंट में नेगेटिव ही होता है, क्या होता है, नेगेटिव ही होता है। इसी तरीके से 150 पे आ जाओ तो 90 प्लस 60 है, ध्यान से देखो क्या है, 90 प्लस 60, तो 90 प्लस 60 का मतलब है कि 90 माइनस 60 कर दो, ठीक है, आप पहुंच रहे हो 30 पे, तो 30 वाले को पकड़ लो भाई, सब में हमने यही तो किया। अगर भाई मैंने 90 प्लस में मतलब 120 है तो 90 प्लस में 30 लिख रहा हूं ना, तो 90 में से 30 घटाओ और 60 पे आ जाओ। फिर आपने 135 चेक किया तो 90 प्लस में 45 था, तो 90 में से 45 घटा के जो बच रहा उस एंगल वाली टेबल पे आ जाओ। वही करना है तो वही हम कर रहे हैं और उससे आंसर आ गया, ठीक है। चलो अब ये तरीका मैंने बता दिया कि किस तरीके से आप टेबल को याद रख सकते हैं। दूसरी बात कि यहां पे देखो यार साइन थीटा जो है जीरो से शुरू हो रहा है, 90 तक की अगर मैं बात करूं और 90 डिग्री तक वो जा रहा है, ठीक है, 90 डिग्री तक वो जा रहा है, ठीक है, समझ आया। ऐसे ही कॉस थीटा भी है भाई साहब, इसी तरीके से ये वैल्यू चेंज हो रही है, इसमें भी वैल्यू चेंज हो रही है। तो इन सभी फंक्शन की जो टोटल वैल्यू अगर हम देख रहे होंगे, जो टोटल वैल्यू अगर हम देख रहे होंगे मींस जो साइन थीटा है वो आप बोल सकते हो कि माइनस वन और प्लस वन के बीच में लाई करेगी उसकी वैल्यू। कोस थीटा की वैल्यू भी माइनस वन और प्लस वन के बीच में लाई करेगी, और टेन थीटा की value is minus infinity and plus infinity के बीच में लाई करने वाली है, minus infinity and plus infinity के बीच में लाई करने वाली है बेटा जी, ठीक है। इतनी बात समझ में आई या नहीं आई, फटाफट से एक बार बता दीजिए। ओके है, ठीक है बेटा, जल्दी से बताओ, इतनी चीजें सभी को समझ में आ गई। तो बेटा ये जो वैल्यू है बस एक बार याद रख लेना, एक बार याद रख लेना, ठीक है, एक बार याद रख लेना बेटा जी। अगर मान लो यार एंगल कैसा है, अगर मान लो एंगल 90 डिग्री है, मतलब 90 डिग्री नहीं माइनस में अगर है, नेगेटिव अगर है तो क्या करेंगे, मतलब साइन माइनस नाइनटी अगर लिखा हुआ है तो उसको क्या लिखेंगे यार, माइनस नाइनटी का मतलब क्या है, माइनस थीटा बोलो यार, 90 नहीं, साइन जीरो डिग्री माइनस थीटा लिखा हुआ है, इसका मतलब तो जीरो से नीचे की तरफ चौथे क्वाड्रेंट में जा रहे हैं, तो साइन तो साइन रहेगा बट माइनस का आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे कोई 90 थोड़ा है ना कोई 270 है, तो साइन तो साइन रहा बट वो चौथे क्वाड्रेंट में साइन नेगेटिव होता तो नेगेटिव आंसर आ गया, देखो नेगेटिव आ गया बेटा जी। ओके, इसी तरीके से अगर मैं कोस की बात करूं, ठीक है, अगर इसी तरीके से मैं किसकी बात करूं, कोस की, माइनस थीटा की अगर मैं बात करने वाला हूं तो माइनस थीटा का मतलब ये ऐसे लिख सकता हूं मैं, cos zero degree minus theta means zero से जीरो से नीचे की तरफ चौथे क्वाड्रेंट में, चौथे क्वाड्रेंट में कोस जो होता है वो पॉजिटिव होता है, तो आप लोग लिखोगे इसको कोस थीटा, तो माइनस वाला जो होगा कोस वो प्लस कोस थीटा ही रहने वाला है। इसी तरीके से जो टेन थीटा चौथे क्वाड्रेंट में, मतलब माइनस टेन थीटा चौथे क्वाड्रेंट में, चौथे क्वाड्रेंट में भाई साहब वो नेगेटिव होता है, दैट्स वाई नेगेटिव आ रहा है। ओके चलो यार, तो इससे आगे हमारे पास क्या आता है, इससे आगे हमारे पास ट्रायंगल है, स्पेशल ट्रायंगल है, इसको समझते हैं जो आप लोगों के सामने यहाँ पे दिया हुआ है बेटा जी। ये देखिएगा, ये जो स्पेशल ट्रायंगल है और साथ में अप्रोक्सीमेशन, इसको देखने वाले हैं, एक बार से इसको नोट करिए, फिर आगे की तरफ बढ़ते हैं बेटा जी। अभी हम करने वाले हैं बेटा जी एक इंपॉर्टेंट चीज, देखो इन सब के अलावा जैसे आपने अभी ये एंगल जो पढ़े हैं, आपने पढ़ा जीरो डिग्री की क्या वैल्यू है, साइन थर्टी की क्या वैल्यू है, फोर्टी फाइव की क्या वैल्यू है, सिक्सटी, इस तरीके से आपने सारी चीज़ें यहाँ पे पढ़ी। इनके अलावा कुछ स्पेशल केस आते हैं, जैसे कि तुम्हें बोल दिया जाता है कि भाई साइन थर्टी सेवन की वैल्यू निकालो कि कितनी होने वाली है। तुमसे बोल दिया जाता है कि साइन थर्टी सेवन की वैल्यू बताओ, या तुम्हें बोल दिया जाता है कि कोस फिफ्टी थ्री की वैल्यू बताओ, टेन फिफ्टी थ्री की वैल्यू बताओ। मतलब ये थर्टी सेवन और फिफ्टी थ्री जो है ये आपका स्पेशल केस आ जाता है, ठीक है। तो इन्हीं को अभी एक समझते हैं एक बढ़िया वाले तरीके से, ठीक है। आपको इसके लिए एक ट्रायंगल की समझ होनी चाहिए, आपको इसके लिए एक ट्रायंगल की समझ होनी चाहिए। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले एक ट्रायंगल बनाता हूँ, ठीक है। मान लो मैंने यहाँ पे ये एक ट्रायंगल जो है बेटा जी बना लिया, ठीक है। देखो यार आपको क्या करना है, आपको लिखना है तीन, चार और पांच लिखना है, ठीक है। पांच जो है सबसे बड़ा नंबर है तो वो हाइपोटेनस को देना, बात खत्म हुई। तो भाई ये हुआ हमारे पास पांच नंबर, इसको मैंने लिखा तीन, ये हो गया चार, ठीक है। मतलब आप तीन चार पांच ऐसे करो, ठीक है, या इधर से ट्रायंगल बनाओगे तो तीन चार पांच ऐसे कर देना, आप लोगों की मर्जी है। अब आपको क्या करना होता है, देखो यार ये एंगल सबको पता है कि कितना होगा, ये एंगल सबको पता है कि 90 डिग्री होने वाला है। ये एंगल कितना होगा सर जी, ये एंगल कितना होगा? देखो यार ये पांच और तीन के बीच में जो एंगल है, पांच और तीन के बीच में जो एंगल है ये 53 डिग्री होगा, ये याद रखना। पांच और तीन के बीच में जो एंगल है वो 53 डिग्री होगा। और यहाँ पे ये जो बचा हुआ एंगल ये कितना बनेगा, 37 डिग्री बनने वाला है। ओके, कितना बनने वाला बेटा जी, 37 डिग्री बनने वाला है। ओके, समझ आया इतना? अब देखो ध्यान से, अब किसी की भी वैल्यू तुमसे पूछ ली जाए, मान लो तुमसे बोले कि भाई साहब तुम निकाल दो टेन थर्टी सेवन डिग्री की वैल्यू निकाल दो भाई साहब, ठीक है। तुमसे कोई बोले कि टेन थर्टी सेवन डिग्री की वैल्यू निकाल दो, सबसे पहले जिस एंगल की बात कर रहे हैं उसके सामने क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा, ठीक है। और ये 90 डिग्री है, 90 डिग्री के सामने हाइपोटेनस, तो ये बेस बच गया। ओके, तो इसका मतलब टेन क्या होता है, परपेंडिकुलर बाय में बेस। परपेंडिकुलर कितना भाई, अगर इसको 37 मान रहे हैं, इस एंगल को कंसीडर करें तो 30 परपेंडिकुलर ये बनेगा तीन, और बेस क्या बनेगा बेटा जी, नीचे चार। तो इस तरीके से आप वैल्यू लिख सकते हैं टेन थर्टी सेवन की, टेन थर्टी सेवन की थ्री बाई फोर जो है वैल्यू वो बन चुकी है बेटा जी। अब ऐसे ही आप लोग किसी की भी वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। मतलब अगर तुमसे कोई बोल दे कि चलो साइन 53 डिग्री की वैल्यू बताओ भाई, किसकी वैल्यू बताओ, साइन 53 डिग्री की वैल्यू बता दो, तो तुम फिर किस तरीके से इसको बता रहे होंगे। 53 डिग्री बोला है तो 53 डिग्री ये रहा, अब इसके सामने ये परपेंडिकुलर होगा, ये हाइपोटेनस होगा और ये बेस होगा, ठीक है। तो भाई साइन के केस में परपेंडिकुलर बाय में हाइपोटेनस लिखते हैं, तो परपेंडिकुलर बना चार, ठीक है, और नीचे बना आप लोगों के पास हाइपोटेनस कितना, पांच। तो ये आ गई साइन 53 डिग्री की वैल्यू, जो कि कितनी है, फोर बाय फाइव है, ठीक है। इस तरीके से बेटा आप सभी की वैल्यू निकाल सकते हैं, सिर्फ आपको एक समझ होनी चाहिए कि जिस भी एंगल को हम पूछ रहे हैं, मान रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग आपको बस क्या डिसाइड करना है, उसके अकॉर्डिंग आप लोगों को ये डिसाइड करना है सिर्फ कि कौन परपेंडिकुलर है, कौन कौन बेस है, कौन आपको लोगों का एच रहने वाला है, ठीक है। समझ आई इतनी बातें? यस और नो, फटाफट से एक बार सभी बच्चे बताइए भाई, ठीक है। तो ऐसे आप सबकी वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। चलो कॉस की वैल्यू फाइंड आउट करते हैं। कॉस 53 डिग्री क्या होगा, कॉस 53 डिग्री क्या होने वाला है बेटा जी, ठीक है। कॉस 53 डिग्री क्या होने वाला है, cos is what, base upon hypotenuse. तो बेस कहाँ है, 53 डिग्री अगर ये है तो इसके सामने परपेंडिकुलर, 90 के सामने हाइपोटेनस, तो ये बेस बना, तो बेस अपॉन में हाइपोटेनस मतलब तीन बटा में पांच। क्या हुआ बेटा जी, ये तीन बटा में पांच हो गया। बताओ कोई दिक्कत इतने में, ठीक है। आप देख सकते हैं कॉस 53 डिग्री की क्या वैल्यू रहेगी आप लोगों के पास, तीन बटा में पांच रहने वाली है। नेक्स्ट टॉपिक आता है आप लोगों के पास triangle sorry trigonometric approximation. Trigonometric approximation मतलब जब आप लोगों को बोल दिया जाए कि एंगल बहुत ज्यादा छोटा है तो फिर क्या कर सकते हो आप लोग। जब आप लोगों को बोल दिया जाए कि एंगल इज वेरी स्मॉल, मतलब अगर तुम्हें साइन थीटा लिखना है तो तुम लोग लिखते हो कि साइन थीटा की वैल्यू क्या होगी, पी बाय में एच होगी, मतलब परपेंडिकुलर बाय में हाइपोटेनस होने वाली है। तुम ये लो ये लिखते हो, है ना, तुम यही लिखते हो या नहीं लिखते हो बताओ? यस सर। मान लो तुमने ट्रायंगल बना लिया यहाँ पे, तुमने कुछ भी एक ट्रायंगल यहाँ पे बना लिया है, ठीक है, ऐसे ही ये ट्रायंगल बना लिया या ऐसे ट्रायंगल बना लिया, कुछ भी जो आपको सही लगे, ठीक है। इस एंगल को आपने बोला कि ये थीटा है, तो ये हुआ परपेंडिकुलर, ये हुआ हाइपोटेनियस और ये हुआ आप लोगों के पास बेस, ठीक है। तो आप सीधा लिख दोगे कि sine theta is what perpendicular by में हाइपोटेनियस। लेकिन अगर वो तुमसे बोल दे इफ, अब अगर वो बोल दे if theta is very small, if theta is very small, अगर बहुत ज्यादा छोटा है भाई, तो उस केस में क्या साइन थीटा को लिखा जा सकता है, मतलब साइन थीटा को बोलोगे कि थीटा लिखा जा सकता है, बट वो कैसे लिखेंगे उसको एक बार से समझ लेते हैं। देखो वो बोल रहा है कि जब थीटा बहुत ज्यादा स्मॉल हो जाए, मतलब आप इस ट्रायंगल को ऐसे बना सकते हो, ऐसे बना सकते हो, देखो ऐसे बना सकते हो, बहुत ज्यादा छोटा इसमें कर दिया है। तो बेटा यहाँ पे केस जब थीटा बहुत ज्यादा छोटा हो रहा है तो आप बोल सकते हो कि जो एच और बी है वो बराबर हो रहे हैं, मींस जो एच और बी है वो क्या हो गए हैं, बराबर हो गए हैं, इसका मतलब तो यही हुआ, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे जो एंगल कंसीडर कर रहा हूं जो कि अभी क्या है थीटा है, तो उस थीटा को आप कैसे लिख सकते हो, आर्क अपॉन में रेडियस। तो आर्क कौन है भाई, ये जिसको मैं परपेंडिकुलर बोल सकता हूं, तो ये बना परपेंडिकुलर।
आर्क अपॉन में रेडियस कौन है, रेडियस कौन है भाई, बी और एच बराबर हो चुके हैं, बी और एच बराबर हो चुके हैं, तो मैं इसको बी लिख देता हूं। तो यहाँ पे जो परपेंडिकुलर की वैल्यू अब बनेगी वो थीटा इंटू में बी बनने वाली है। तो साइन थीटा जब छोटा हो रहा है तो उस टाइम पे साइन थीटा को आप कैसे लिख सकते हो भाई, परपेंडिकुलर की वैल्यू क्या बन गई है, थीटा बी, और एच जो है वो भी तो बी के बराबर ही हो गया है, तो ये भी बी हो गया, तो ये इससे कट, मीन्स साइन थीटा हो जाएगा किसके बराबर भाई, थीटा के बराबर हो जाएगा। ठीक है, किसके बराबर हो जाएगा बेटा, साइन थीटा थीटा के बराबर होने वाला है। मेरे ख्याल से इतनी चीजें सभी को समझ में आ गई होंगी। क्लियर है बेटा। अगर मान लो टेन थीटा की बात कर लें, अगर किसकी बात कर ले बेटा जी, टेन थीटा की अगर बात कर ले तो tan theta is what, perpendicular by में बेस होगा, यहाँ पे परपेंडिकुलर बाय में हाइपोटेनस था। तो भाई जब थीटा छोटा हो रहा है तो परपेंडिकुलर की वैल्यू तो तुम्हें पता ही है कि कितनी हो रही है, वो हो रही है थीटा बी हो रही है, और बी नीचे है ही है, तो ये इससे कट, तो टेन थीटा भी क्या लिखा जाएगा बेटा जी, वो भी थीटा ही लिखा जाएगा। क्लियर है। अगर मान लो कोस थीटा की बात करें, किसकी बात करें, कोस थीटा की बात करें, तो कोस थीटा होता है बेस अपॉन में हाइपोटेनस। ठीक है, बेस अपॉन में हाइपोटेनस। अगर थीटा इज वेरी स्मॉल तो बेस और हाइपोटेनस तो बिल्कुल बराबर हो रहे हैं। अगर ये बिल्कुल बराबर हो रहे हैं तो इसका मतलब यहाँ पे ऊपर भी बी लिख सकते हैं और नीचे भी बी लिख सकते हैं, मींस कोस थीटा की वैल्यू उस टाइम पे आप लोग क्या लिख सकते हो, वन लिख सकते हो। मतलब जब भी एंगल छोटे होंगे, स्मॉल होंगे, तो साइन थीटा को आप थीटा लिख सकते हो, टेन थीटा को आप थीटा लिख सकते हो, कोस थीटा को आप वन लिख सकते हो बेटा जी। ठीक है, चीजें समझ में आ गई होंगी यहां तक, ये सारी चीजें आप लोगों को समझ में आ गई और कुछ यहाँ पे नहीं रहा है। तो अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। चलो चलिए, तो नेक्स्ट टॉपिक बेटा कुछ भी नहीं है, आप लोगों के पास सिर्फ फॉर्मूलाज हैं जो आप लोगों को याद रखने पड़ेंगे। ठीक है, अगर आप बहुत सारे क्वेश्चंस करना चाहते हो तो ये सारे के सारे जो फॉर्मूलाज हैं ये सबको याद कर लेना, कितने ही है यार। ठीक है, इसमें से कुछ तो ऐसे हैं जो तुमने छोटी क्लासेस में पढ़ लिए थे, जो सबसे ज्यादा आपके पास यहाँ पे यूज हो रहे होंगे, तो ये वाला यूज हो रहा होगा बेटा जी, ये वाला यूज हो रहा होगा, ठीक है, ए प्लस बी वाले यूज हो रहे होंगे, और साथ में यहाँ पे आ जाओ, यहाँ पे ये वाले यूज हो रहे होंगे। ठीक है, तो सारे फॉर्मूले यूज नहीं होते, बट एक बार पता होना चाहिए। ठीक है, तो इन फॉर्मूलाज को एक बार फटाफट से देख लेना। अभी चलते हैं ग्राफ्स के ऊपर। तो ग्राफ्स में आप लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, सिर्फ आपको चीज क्या समझनी है कि ग्राफ का मतलब है यार कि तुम्हें उसका डिजाइन देखना है, आपको उसकी फोटो देखनी है कि जो इक्वेशन दी हुई है उसकी फोटो कैसी बन रही है, ठीक है, उसकी इमेज कैसी बन रही है, आप ये बोल सकते हो, या फिर बोलो कि आप उसका डिजाइन कैसा बन रहा है उसको आप लोगों ने देखना है। ठीक है, बस ये ग्राफ होता है। मतलब आप लोगों को इक्वेशन दी होगी, क्वांटिटी दी होगी दो, क्योंकि ग्राफ क्या बनता है, दो क्वांटिटी के बीच में बन रहा होगा, उनकी इक्वेशन दी होगी और उसके आधार पे तुम उसकी इमेज या डिजाइन कुछ प्रिपेयर कर रहे होंगे। तो आपको कुछ चीजें ऐसी हैं, कुछ इक्वेशंस ऐसी हैं जो आपको पहले से याद रख लेनी है कि हाँ यार इसका डिजाइन इस तरीके का हो सकता है।
ठीक है, आता वही है, बस आपको याद रख लेना है ताकि आपके क्वेश्चन जो है वो जल्दी हो। सबसे पहली बात, जो ग्राफ होगा वो दो क्वांटिटी के बीच में बनेगा। एक क्वांटिटी इंडिपेंडेंट क्वांटिटी होगी और एक क्वांटिटी डिपेंड होगी, मतलब उसके ऊपर डिपेंड कर रही होगी। जैसे कि मान लो यहां वाली क्वांटिटी है जिसको मैं मान लो x लिख रहा हूं, ठीक है, तो x में मान लो मैंने वैल्यू रखी वन, ठीक है, तो ये वाली जो क्वांटिटी है y जिसको मैं बोल रहा हूं, इसको जो मैं y बोल रहा हूं, तो ये डिपेंड करेगी इस x के ऊपर। मतलब अगर मान लो y की वैल्यू कुछ ऐसे हो, y की वैल्यू मान लो कुछ x स्क्वायर लिख देता हूं अभी के लिए, मैं अभी के लिए लिख देता हूं। तो अगर आप x की वैल्यू वन कर रहे हो तो y की वैल्यू वन हो रही है। अगर आप x की वैल्यू टू कर रहे हो तो y की वैल्यू देखो क्या हो गई है, फोर हो गई है बेटा जी। अगर आप x की वैल्यू थ्री कर रहे हो तो y की वैल्यू देखो कितनी आ रही है, नाइन आ रही है। मतलब x इंडिपेंडेंट है, वो किसी पर डिपेंड नहीं कर रहा, उसकी अपनी वैल्यू है, बट y की वैल्यू डिपेंड कर रही है किसके ऊपर, x के ऊपर, ठीक है। तो इधर आप इंडिपेंडेंट क्वांटिटी लिख रहे हो, इधर आप डिपेंडेंट क्वांटिटी लिख रहे हो, इन दोनों के बीच में ही ग्राफ बनेगा। ओके, चलिए, तो डिजाइन होता है ये, आपको कुछ चीजें जो आपको याद रखनी पड़ेंगी, ठीक है। जैसे अब स्ट्रेट लाइन की बात करते हैं यार, सबसे पहले हमारे पास आ जाता है स्ट्रेट लाइन, कि स्ट्रेट लाइन क्या होता है। देखो उसके लिए आप लोगों को पता होना चाहिए कि स्ट्रेट लाइन जो होता है वो उसकी एक इक्वेशन होती है y is equal to m x plus में c। इसमें जो इंपॉर्टेंट चीज है वो क्या है, m है। M को बोलते हैं भाई सब स्लोप, और c को बोलते हैं इंटरसेप्ट। c को क्या बोलते हैं, इंटरसेप्ट बोलते हैं, ठीक है। C को क्या बोलते हैं, इंटरसेप्ट। मतलब जो ग्राफ बनेगा, मतलब जो लाइन बनेगी, जो स्ट्रेट लाइन आ रही होगी, वो कहाँ पे कट कर रही होगी, वो बस कहाँ पे कट करेगी बेटा, ऑन द वाई एक्सिस करती है, ऑन दी वाई एक्सिस करेगी, चाहे वो negative axis, negative Y axis हो, चाहे पॉजिटिव वाई एक्सिस हो बेटा जी, ठीक है। वो डिपेंड करेगा कि स्लोप पॉजिटिव है या नेगेटिव है। एक बार मैं तुम्हें स्लोप बता देता हूं कि स्लोप क्या होने वाला है। स्लोप का मतलब क्या है बेटा जी, सबसे पहली बात देखो, जो स्लोप होगा, स्लोप होता है ढलान, ठीक है भाई। स्लोप का मतलब क्या है, स्लोप का मतलब क्या है, आप ढलान ही तो चेक करते हो किसी चीज की। मान लो आपने कोई ग्राफ बनाया इस तरीके से, ऐसे ग्राफ बना रखा और तुम बोल रहे हो ये स्लोप, ऐसे टच करवा रहे हो उसका, स्लोप निकाल रहे हो, तो आप क्या निकाल रहे हो, उसकी ढलान निकाल रहे हो ना कि भाई ये ग्राफ यहां से यहां कितने ऊपर है, ठीक है, इस तरीके से। तो ये ढलान ही हुई। तो स्लोप जो होता है उसका मतलब है कि आप लोग क्या निकाल रहे हो, टेन थीटा निकाल रहे हो, ठीक है। वैसे इसको एम से लिखते हैं, या फिर आप इसको बोलो कि आप टेन थीटा निकाल रहे हो, ठीक है। Means y two minus y one upon x two minus x one, आप ऐसे लिख सकते हो। होता क्या है, टेन है क्या यार, परपेंडिकुलर बाय में बेस, तो परपेंडिकुलर वाला एक्सिस कौन है हमारा, वाई एक्सिस, और बेस कौन है हमारा, एक्स एक्सिस। तो यहाँ पे आप इसको ऐसे लिख सकते हो कि चेंज इन वाई अपॉन में चेंज इन एक्स, बट ये चेंज बहुत ज्यादा छोटा होना चाहिए, तो आप इसको डी वाई बाई में डी एक्स लिखोगे। क्या लिखोगे, डी वाई बाई में डी एक्स इसको लिखने वाले हो। तो स्लोप क्या होता है, वाई एक्सिस अपॉन में x axis, Y axis upon में आई एक्सिस, ठीक है, क्लियर है। अब स्लोप जो है बेटा वो पॉजिटिव भी हो सकता है।
पॉजिटिव भी हो सकता है और स्लोप जो है वो नेगेटिव भी हो सकता है। तो पॉजिटिव और नेगेटिव के दो चक्कर हैं, ठीक है। जब देखो यार यहाँ पे एक एग्जांपल लिया हुआ हमने कि ये कोई एक नाला बना रखा है, मतलब नाला बनाओ या होल बना रखा है जिसमें पानी जा रहा है या हम कोई भी बॉल जो है वो फेंक रहे हैं। मान लो यहाँ पे कोई एक बॉल हमने रख दी है, यहाँ पे कोई बॉल हमने रख दी है जिसकी वेलोसिटी कितनी है, we one. तो क्या ये इधर जाएगी भाई? मान लो अगर यहाँ पे इसका स्लोप जो है वो जीरो है तो ये यहाँ नहीं जाएगी, बॉल तो पड़ी है भाई, ढलान जीरो है भाई, जब ढलान ही जीरो हो गया तो कैसे बॉल आगे चली जाएगी, नहीं जाएगी ना, ठीक है, नहीं जाएगी ना, इतना तो समझ में आया होगा, ठीक है सर। जैसे ही इसको ऊपर बढ़ाया और ऊपर बढ़ाया और ऊपर बढ़ाया तो क्या हो रहा है, स्लोप बढ़ता जा रहा है। स्लोप क्या हो रहा है बेटा जी, बढ़ता जा रहा है, ठीक है। क्योंकि देखो अगर मान लो तुमने थोड़ा सा एंगल बढ़ाया यहाँ पे तो वेलोसिटी थोड़ी ज़्यादा होगी, स्पीड की यहाँ जाएगी, मतलब बॉल की यहाँ जाएगी, फिर थोड़ा सा और बढ़ाया तो अब जल्दी आ जाएगी, और ज़्यादा बढ़ाया तो अब जल्दी से यहाँ आ जाएगी। येस और नो? तो इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है कि जीरो से जब थीटा जा रहे हैं, जीरो से जब थीटा जा रहे हैं तो वैल्यू क्या हो रही है भाई, जीरो से थीटा, जीरो से नाइन्टी जब जा रहे हैं तो एम जो है वो इंक्रीज हो रहा है, एम जो वो कैसा हो रहा है बेटा जी, इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। मतलब आप ये बोल दो कि जब भी आपका थीटा 90 से कम है, जब भी आपका थीटा 90 से कम है तो आपका m हमेशा पॉजिटिव आएगा, आपका m हमेशा क्या आने वाला बेटा जी, पॉजिटिव आने वाला है। मतलब थीटा से, जब थीटा की वैल्यू 90 डिग्री से कम है। अगर मान लो ज्यादा है, अगर मान लो ज्यादा है तो देखो यहां से यहां एंगल यहां पहुंचा, यहां से यहां एंगल यहां पहुंचा, तो उससे क्या होगा, दोबारा से क्या हो रहा है, जैसे जैसे एंगल बढ़ता जा रहा है स्पीड घटती जा रही है, तो इसका मतलब नेगेटिव होता चलेगा उसके बाद, ठीक है। तो आप बोलोगे क्या कि अगर थीटा बड़ा है 90 डिग्री से तो अब जो है m की वैल्यू नेगेटिव आने वाली है, ठीक है बेटा। आपको दो चीजें याद रखनी है कि स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन क्या है, y is equal to m x plus में c, जिसमें m जो होता है वो आप लोगों का स्लोप होता है, y और x तो वही कोऑर्डिनेट्स ही होते हैं, c क्या होता है आपका इंटरसेप्ट होता है। इंटरसेप्ट का मतलब है कि वो y axis पे कहाँ पे कट करेगा, वो पॉजिटिव y में भी कट कर सकता है और नेगेटिव y में भी बेटा जी कट कर सकता है। अब जो स्लोप है उसकी वैल्यू पॉजिटिव भी होती है और नेगेटिव भी होती है। पॉजिटिव आप कब बोल सकते हो, जब उसकी वैल्यू, जब थीटा की वैल्यू यार 90 से कम कम है तो हमेशा देखो इसकी वैल्यू हमेशा पॉजिटिव ही आएगी, जैसे ही ज़्यादा होगी तो उसकी वैल्यू नेगेटिव आनी शुरू हो जाएगी। देख सकते हो आप लोग यहाँ पे, देख सकते हो यहाँ पे, एक मिनट रुको मैं आपको टेबल दिखाता हूँ। देखो टेन की वैल्यू को चेक करो, टेन की वैल्यू को चेक करो, टेन जब जीरो है तो जीरो वैल्यू है, टेन जब थर्टी है तो one by under root three कुछ वैल्यू आ रही है। फिर यहाँ पे कम थी जीरो से थोड़ी बढ़ी, फिर यहाँ ज़्यादा हुई, यहाँ पे थोड़ी सी और ज़्यादा हुई, यहाँ पे इन्फिनिटी हो रही है, उसके बाद ये नेगेटिव में जा रही है। देखो तो 90 से कम क्या है, पॉजिटिव रहेगा, उसके बाद नेगेटिव शुरू हो जाएगा।
ये याद रखना बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ठीक है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। अब जो सी है ना बेटा वो नेगेटिव भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है। कुछ इस तरीके से मान लो आपकी जो एक्स और वाई के बीच में जो ग्राफ आ रहा है वो कुछ इस तरीके से आ रहा है, मान लो ऐसे। तो ये यहाँ पे देखो कट किया इसने, पॉजिटिव वाई पे कट कर रहा है, पॉजिटिव वाई पे ये कट कर रहा है। या फिर कुछ इस तरीके से हो सकता है भाई, ये आ, कुछ ऐसा कर दे, ये कुछ ऐसा कर दे, ऐसा भी तो हो सकता है, आ, ऐसा भी तो हो सकता है, या ऐसा हो सकता है। तो वो वैल्यू चेंज होती रहेगी, ठीक है। वो वैल्यू क्या होती रहेगी बेटा जी, चेंज होती रहेगी। मतलब जो आपका स्लोप है वो भी पॉजिटिव नेगेटिव, जो सी है वो भी पॉजिटिव नेगेटिव हो सकता है, जो भी कंडीशन दे रखी होगी बेटा जी, जो भी आप लोगों को उस टाइम पे कंडीशन दे रखी होगी, उस टाइम क्वेश्चन में जो भी दिया होगा उसके हिसाब से आप लोग लिख सकते हैं। बट आपको समझ में आना चाहिए कि यार स्लोप क्या होता है, स्ट्रेट लाइन इक्वेशन क्या होती है, ठीक है। और मैंने पहले बोला है कि ये ग्राफ है, मतलब ये पिक्चर है और कुछ भी नहीं है, जो डिजाइन है जो आपको याद रखने पड़ेंगे। अगर मान लो आपके पास कुछ ऐसा आ जाए, y वन बाय एक्स है, मतलब y जो है x के साथ इनवर्स का रिलेशन रखता है, तो आप ग्राफ कैसा बनाओगे? तो बेटा इस केस में आप जो ग्राफ बनाओगे उसको बोलोगे रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। क्या बोलोगे उसको? रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, ठीक है। सर हमें क्या पता ये ऐसे आएगा, अरे बेटा ये कॉमन सा है, सिंपल सा है, क्योंकि अगर मान लो x की वैल्यू आप लोग जीरो रख रहे हो, ठीक है, तो y की वैल्यू भी उस टाइम पे क्या है बेटा जी, जीरो है। ऐसा है क्या? नहीं भाई ऐसा नहीं है, क्योंकि देखो y मान लो यहाँ पे रखा zero, something upon zero infinite है ना, तो इन्फानाइट पे जा रही है वैल्यू, तो बहुत ऊपर से ग्राफ आएगा। अगर मान लो मैंने x की वैल्यू वन रखी तो y की वैल्यू वन बोल सकते हो। अगर मान लो मैंने x की वैल्यू कितनी रखी है बेटा जी, x की वैल्यू अगर मैंने टू रखी तो y की वैल्यू आप लोग क्या बोल सकते हो कि पॉइंट फाइव आएगी, क्योंकि आप वन बाई में टू लिखोगे, यस और नो, क्या लिखोगे, वन बाई में टू लिखोगे, वन बाई में टू लिख रहे हो तो पॉइंट फाइव ही बनने वाले, तो वैल्यू घट रही है। तो वो अंडरस्टूड है कि हाँ यार अगर ये इक्वेशन है तो ग्राफ ऐसा ही बनेगा y और x के बीच में, जिसको हम क्या बोलते हैं, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला बोलते हैं। मीन्स अगर ऐसे भी आ जाए इक्वेशन कि एक्स वाई जो है वो कांस्टेंट है बेटा जी, एक्स वाई जो है वो कैसे हैं, कांस्टेंट है, ठीक है। मान लो अगर ऐसा आ जाए कुछ, मान लो कुछ ऐसा आ जाए कि y जो है वो वन बाय एक्स की पावर आ जाए कुछ, है ना, मतलब y और x में अभी भी रिलेशन क्या है, इनवर्स का ही है, बट अब पावर आ गई है। या कुछ ऐसी आ जाए y one by x cube, power बढ़ती जा रही है, पावर क्या होती जा रही है बेटा जी, बढ़ती जा रही है। तो आप देखोगे कि उसमें जो ग्राफ होगा जैसे जैसे पावर बढ़ रही है, ये तो आपको पता है कि शेप क्या आएगी, ये तो आपको पता है शेप क्या आएगी, शेप यही आने वाली है, शेप हर एक ग्राफ की यही आने वाली है, ये आपको पता होगा क्योंकि यहां से पता लग गया। लेकिन अब पावर अगर बढ़ रही है, ध्यान से देखो, अब अगर क्या हो रहा है, पावर अगर बढ़ रही है तो उससे क्या होगा, जो ग्राफ है वो और स्टीपर होता चलेगा।
ठीक है। मान लो यार यहाँ पे आप लोगों के पास मैंने रखा कि x की वैल्यू कितनी है, वन है, तो आपने y की वैल्यू वन बता दी। मान लो मैंने रखा x की वैल्यू टू है, तो आपने y की वैल्यू कितनी करोगे यहाँ पे, वन बाय में फोर कर दोगे, वन बाय में फोर कर दोगे, येस और नो फटाफट से बताओ, ठीक है। वन बाय में फोर कर दोगे तो वो स्टीपर होता जाएगा, स्टीपर होता जाएगा, ओके। ऐसे ही अगर क्यूब करोगे तो और पावर बढ़ेगी, तो पावर बढ़ रही है तो और y की वैल्यू छोटी होती जाएगी, तो वो और स्टीपर होता जाएगा। बस आपको शेप याद रखनी है कि भाई जब भी ये वाली इक्वेशन होगी, जब भी ये वाली इक्वेशन दिखेगी तो ग्राफ ऐसा बनेगा, ठीक है, ग्राफ ऐसा बनेगा। ये हमारी डिपेंड इंडिपेंडेंट क्वांटिटी, ये हमारी इंडिपेंडेंट क्वांटिटी, ठीक है बेटा। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट आता बेटा जी पैराबोलिक या फिर पैराबोला, आप इसको बोल सकते हैं पैराबोलिक या फिर पैराबोला। जैसे आपने अभी जो इक्वेशन करी उसमें इनवर्स का रिलेशन था, यहां वाली इक्वेशन में डायरेक्ट रिलेशन है कि y is directly proportional to x square, ठीक है, y is directly proportional to x square अगर दे रखा है तो देखो बेटा इसको बोला जाता है पैराबोला। सबसे पहली बात यार, जिसके ऊपर पावर है, जिसके ऊपर पावर है, ध्यान से सुनो मैं क्या इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं। जैसे कि ये आपने एक्स एक्सिस लिया, ये वाई एक्सिस लिया, तो जिसके ऊपर पावर है, देखो पहली बात तो ग्राफ ऐसा बनने वाला है, मतलब यू शेप में बनने वाला है। यू शेप का मतलब है कि यहां इस साइड ये ओपन है, यू शेप का मतलब है कि ये इस साइड ओपन है, यस और नो, क्लियर है बेटा? यू शेप का मतलब ये इस साइड ओपन है, है ना। चलो तो पैराबोला का मतलब है कि यू शेप का ग्राफ बनेगा, बट बहुत सारे बच्चे कंफ्यूजन क्रिएट कर लेते हैं कि यू किस साइड बनेगा, मतलब वाई की साइड बनेगा या एक्स की साइड बनेगा, किस साइड बनेगा। यहां पे पावर देखो भाई, यहां पे पावर देखो, ठीक है। देखो वैसे तो अगर यहाँ पे पावर वन होती फिर तो डायरेक्ट का रिलेशन आ जाता, डायरेक्ट का रिलेशन आ जाता और वो आप स्ट्रेट लाइन का कुछ बोल सकते थे कि स्ट्रेट लाइन इक्वेशन बनती, लेकिन यहाँ पावर दो से बड़ी है तो इसकी शक्ति ज्यादा है। ये क्या है भाई, शक्ति ज्यादा है, इसकी शक्ति ज्यादा है, एक्स की पावर है ना, एक्स की शक्ति है, तो इसमें एटीट्यूड ज्यादा है। ये कहेगा भाई मेरी साइड ओपन नहीं होना, मेरी साइड ओपन नहीं होना, तुम वाई की साइड जाओ, बात खत्म करो। समझ आया? तो ये वाई की साइड ओपन होगा इस तरीके से, ठीक है। एक्स की शक्ति ज्यादा है। अगर मान लो यहां पे एक्स की पावर को और इंक्रीज कर दिया जाए, ठीक है, एक्स की पावर को और इंक्रीज कर दिया जाए, मान लो एक्स की पावर कुछ भी आपने क्यूब रख दी, एक्स की पावर आपने क्यूब रख दी, तो अगर आप एक्स की वैल्यू वन रख रहे हो तो वाई की वैल्यू वन, अगर आप एक्स की वैल्यू टू रख रहे हो तो वाई की वैल्यू कितनी आ रही है भाई, एट आ जाएगी। अगर आप एक्स की वैल्यू थ्री रख रहे हो तो वाई की वैल्यू कितनी आएगी, सत्ताईस आ जाएगी, ठीक है। तो आप देखोगे क्या होगा कि ग्राफ जो सीधा होता चलेगा, फिर ऐसे, फिर ग्राफ थोड़ा ऐसे हो जाएगा, ऐसे होता चलेगा। यस और नो, समझ आया? क्योंकि देखो यार आपने क्या किया है, मान लो यहाँ पे आपने रखा x की वैल्यू वन है, यहाँ पे x की वैल्यू टू है, यहाँ पे x की वैल्यू थ्री है, तो जब आपने वन रखा तो y की वैल्यू वन है, तो मतलब यहाँ से ग्राफ हो गया, चलो जी ठीक है, ये आपने ऐसे बनाया। जब आपने x की वैल्यू टू रखी तो y की वैल्यू एकदम से एट आ रही है, तो ग्राफ एकदम से ऐसे जा रहा है। फिर जब आपने x की वैल्यू थ्री रखी तो y की वैल्यू एकदम से सत्ताईस यहाँ पे कहीं आ जाएगा, एकदम से ऐसे, तो ऐसे चलता चलेगा एकदम से। समझ आ रही है चीजें, यस और नो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या चीज समझनी थी कि हाइपरबोला, तो सॉरी हाइपर नहीं पैराबोला का मतलब क्या है कि y directly proportional to x square, और x square है तो वो उसकी पावर ज्यादा है, वो अपनी साइड टच करवाएगा और दूसरी साइड ओपन बोलेगा कि भाई दूसरी साइड जाओ। याद करने का तरीका यार ये कि दूसरी साइड ओपन हो। मान लो यार अगर पावर कम आ जाए, y की डायरेक्टली प्रोपोर्शनल x ही हो लेकिन पावर एक से कम आ जाए तो क्या होगा? अब भाई पावर जीरो से मतलब जीरो में आ गई है कुछ, है ना, एक से छोटी हो गई है, पावर जो है जीरो से एक से छोटी हो गई है, मतलब जीरो पॉइंट फाइव आ जाएगी अगर मैं वन बाई टू यहाँ पे लिख रहा हूँ। तो अब भाई साहब x बोलेगा कि भाई चलो अब मैं कमजोर हो चुका हूं, अब मेरी साइड ही ओपन हो जाओ, तो उस टाइम पे जो ग्राफ है वो कुछ फिर इस तरीके से बनेगा। क्लियर है? अगर पावर ऐसी आ जाए या अंडर रूट में हो, आप ऐसे भी बोल सकते हो, ठीक है बेटा। लेकिन जब पावर दो तीन चार पांच आ रही है तो ग्राफ इस तरीके से, आप इसको दोनों साइड भी बनवा सकते हो, आप इसको सिंगल साइड भी बना सकते हो, कोई फर्क नहीं है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट आता है एक्सपोनेंशियल ग्राफ। एक्सपोनेंशियल में क्या होता है ना, चीजें एकदम से आप लोग बना रहे होंगे कि एकदम से इंक्रीमेंट और एकदम से डिक्रीमेंट, मतलब इंक्रीज भी एकदम से हो रही होंगी चीजें और डिक्रीज भी एकदम से हो रही होंगी चीजें बेटा जी, ठीक है। तो वही चीज है कि अगर मान लो आप लोगों को इक्वेशन दी y is equal to e raise to power minus x है, ठीक है, y is equal to e raise to power minus x है या e raise to power plus x है, तो ग्राफ कैसे होगा? देखो यार एक चीज समझने की है, यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, माइनस एक्स रख रहे हैं, है ना। अगर मान लो x की पावर मैं कुछ भी रखूंगा, वन टू थ्री फोर फाइव कुछ भी रखूंगा, तो y की वैल्यू छोटी आने वाली है, मतलब x तो बढ़ रहा है बट y घट रहा है, y क्या हो रहा है, घट रहा है, और ये बिल्कुल स्पीडली घटता है, ठीक है। तो आप इसका ग्राफ कुछ ऐसा बनाओगे, क्योंकि आप x की वैल्यू रख रहे हो प्लस में बढ़ते जा रहे हो, y की वैल्यू क्या होती जा रही है, डिक्रीज होती जा रही है। y की वैल्यू क्या होती जा रही है बेटा जी, डिक्रीज होती जा रही है। इसी तरीके से अगर आप y is equal to e plus में x रख दोगे तो x की कोई भी वैल्यू रखोगे तो y की वैल्यू भी प्लस में ही आ रही है, तो ग्राफ ऊपर की तरफ चलेगा, ग्राफ ऊपर की तरफ चलने वाला है। पहले ही बोला है कि ग्राफ्स में कुछ भी नहीं है, graphs is just a design, photo, image जो आपको याद रखनी पड़ेगी कि हाँ यार अगर इस तरीके की इक्वेशन है तो ग्राफ ऐसा ही बनने वाला है, ठीक है। और मैथ्स में तो आप देखते ही हैं कि आप डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू पुट करते हैं और उसके हिसाब से फिर ग्राफ बनाते भी हैं, ठीक है बेटा।
फिर ग्राफ बनाते भी हैं। इसके बाद आता है बेटा जी साइन वेव और कोसाइन वेव, मतलब साइन का वेव फॉर्म या साइन का ग्राफ कैसा होता है और इधर आपका कोस का जो है कैसा रहता है, कोस का जो है वो कैसा रहता है, ठीक है। इधर मान लो ओमेगा टी है, इधर मान लो ओमेगा टी, और इधर आप लोगों के पास जो है मैक्सिमम वैल्यू है, एम्पलीट्यूड की मैक्सिमम वैल्यू है बेटा, ठीक है। इधर क्या है, एम्पलीट्यूड की मैक्सिमम वैल्यू है, क्योंकि क्या होता है कि जो साइन में ग्राफ बनता है वो कुछ इस तरीके से बनता है कि वो जीरो से शुरू होता है। एक टाइम इंटरवल की मैं बात कर रहा हूँ, एक पूरे टाइम इंटरवल की मैं बात कर रहा हूँ, तो जीरो से शुरू होता है, मैक्सिमम वैल्यू तक जाता है प्लस में, फिर घटता जाता है घटता जाता है, नेगेटिव में मैक्सिमम वैल्यू तक जाता है, नेगेटिव में भी एक मैक्सिमम वैल्यू होगी कि इतना घट सकता है, फिर ये दोबारा से यहाँ पे आ जाता है 360 पे जीरो पे आ जाता है। मतलब यहाँ पे आप बोलोगे कि जो साइन ग्राफ है एक टाइम पीरियड में वो जीरो से स्टार्ट होके थर्टी थ्री सिक्सटी पे खत्म हो जाता है, इसकी वैल्यू मैक्सिमम प्लस में जाती है वन, नेगेटिव में जाती है माइनस वन, ठीक है, ओके। इसी तरीके से कॉस फंक्शन सेम ही होगा इस तरीके से, बस जो स्टार्टिंग होगी वो यहां से होगी बेटा, आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। स्टार्टिंग जो होगी वो यहां से होने वाली है। ओके, जल्दी से बताइए इतनी चीजें अगर समझ में आई हैं या नहीं आई हैं। कुछ भी नहीं है। इधर क्या होगा आपका ओमेगा टी है, थीटा हमने लिया हुआ बेटा, ये जो पोर्शन है, ठीक है। इधर हमारा अब मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट बोल सकते हो, मतलब है तो x के बीच में, इधर जो है x ले रहे हैं, डिस्प्लेसमेंट ले रहे हैं, बट उसका एम्पलीट्यूड कितना है वो a है, ठीक है। अब होगा क्या, देखो ये जो x है, आपने बोल दिया कि इधर जा रहा है तो वैल्यू ऊपर भी जा रही है, घट भी जा रही है, ऊपर भी जा रही है, घटती भी जा रही है, तो ये जो a है ये मैक्सिमम है, कि मैक्सिमम कितना जा रहा है वो ये है, समझ आया। तो साइन का ग्राफ जीरो से स्टार्ट होता है, और जो आप लोगों का मतलब जीरो का मतलब यहां से स्टार्ट होता है बिल्कुल, और जो आपका कोस ग्राफ है वो 90 वाले पोर्शन से शुरू होता है, जहां पे पहले 90 था, ठीक है। मतलब आप माइनस वन बोल दो कि ये माइनस वन से शुरू हो रहा है, ऐसे। क्लियर। चलो यार अब आगे की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट क्या आता है, नेक्स्ट आता है सर्कल और एलिप्स। तो सर्कल और एलिप्स की इक्वेशन आप लोगों को पता होनी चाहिए, क्या होती है सर्कल की इक्वेशन, एक्स स्क्वायर प्लस में a, sorry not a, it's y, y square is equal to a square, ठीक है। सर्कल बनेगा, ये जो ए है इसका रेडियस है। बहुत सारे बच्चे यहाँ पे कंफ्यूजन क्रिएट कर लेते हैं कि ये एक्स और वाई क्या है। भाई मान लो यहाँ पे मैं कोई पॉइंट रख रहा हूँ तो यहाँ पे वो उसके वैल्यू है उस पॉइंट की, एक्स और वाई उसी हिसाब से बताए जाएंगे कि यहाँ से भाई ये इतना एक्स है इतना वाई है, तो ये एक्स और वाई उस तरीके से डिफाइन होते हैं। ऐसे ही एलिप्स में होता है, एलिप्स में जो शेप होती है वो अंडाकार होती है, जो इक्वेशन होगी वो क्या होगी, x square plus y square plus में पहले यहाँ पे क्या है ए स्क्वायर था जो इस सर्कल का रेडियस था, बट एलिप्स में दो रेडियस होते हैं, ठीक है, एक मेजर एक्सिस होता है इसमें और एक माइनर एक्सिस होता है, ठीक है। तो ये आपका मेजर एक्सिस, ये आपका माइनर एक्सिस, इसमें जो ये रेडियस है एक ये होगा और एक ये रेडियस होगा बेटा, ठीक है।
तो इस तरीके से आप एक्स स्क्वायर, एक्स के नीचे लिख रहे होंगे ए स्क्वायर, वाई के नीचे लिख रहे होंगे क्या, बी स्क्वायर, और ये किसके इक्वल होगा, वन के इक्वल। एक्स एंड वाई वही क्या है, कोऑर्डिनेट्स रहने वाले हैं, ठीक है। तो ये ग्राफ्स हैं, पता होना चाहिए कि हाँ यार ये फॉर्म है तो ये बनने वाला है, सर्कल बनने वाला है। ये अगर फॉर्म है तो पता होना चाहिए कि हाँ यार अंडाकार शेप ही बनेगी, ठीक है। चल चलिए तो नेक्स्ट करते हैं डिफरेंशिएशन। एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप लोगों को पता होना चाहिए कि डिफरेंशिएशन किस तरीके से की जाती है बेटा जी, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं इसको, जस्ट अ मिनट। हम्म, देखिए यार डिफरेंशिएशन है क्या, डिफरेंशिएशन है क्या? Differentiation is the process of finding the derivative, ठीक है। अब बहुत सारे बच्चे सोचेंगे ये डेरिवेटिव क्या होता है, तो सबसे पहले देखो यार ये डेरिवेटिव है क्या। Derivative is the instantaneous rate of change, rate of change of a function with respect to one of its variable. मतलब भाई अगर मैं कहूं आप लोगों को कि y में, मान लो मैंने x में चेंज किया तो y में भी चेंज आ जाए, ठीक है, x में चेंज किया तो y में भी चेंज आ जाए, ठीक है, इस बात को समझे, ओके। लेकिन इन्होंने क्या बात बोली, इन्होंने बोला इंस्टांटेनियस, ये instantaneous rate of change of a function with respect to one of its variable है। जैसे कि हमने यहाँ पे बताया कि y जो है एक फंक्शन है किसका, x का। मींस अगर x में अगर हम कोई बदलाव कर रहे हैं तो y में भी बदलाव आएगा, यस और नो। अगर हम x में कोई बदलाव कर रहे हैं तो y में भी क्या आने वाला है बेटा जी, बदलाव आने वाला है, चेंज आने वाला है, ओके। चलिए अगर मैं यहाँ पे एक ग्राफ बनाऊं, ये x axis और y axis के बीच में एक मैंने ये इस तरीके से ग्राफ बना दिया है, ठीक है, इस तरीके से ये ग्राफ बना दिया। अगर मैं यहाँ पे चेंज लिख रहा हूं, चेंज ऑफ y, अगर मैं यहाँ पे चेंज ऑफ y लिखूं और विद रिस्पेक्ट टू किसके लिखूं बेटा जी, x के लिखूं, तो आप क्या करोगे यहाँ पे विद रिस्पेक्ट टू x लिखूं तो आप यहाँ पे क्या करोगे, तो आप स्लोप निकाल दोगे बेटा। मतलब अगर मान लो मैं बोलूं कि यहां से लेके इस ग्राफ पे a से लेके b के बीच में जो y और x है वो किस तरीके से चेंज हुई है, उसके लिए आप क्या करोगे, स्लोप निकालोगे, ठीक है। क्या निकाल दोगे बेटा जी, स्लोप, किसका, इस लाइन का, ए बी लाइन का, है ना। इस ए बी लाइन का आप क्या निकाल दोगे, स्लोप लगा दोगे। मतलब आप लिखोगे चेंज इन वाई, वाई में चेंज इन एक्स, यही लिख रहे हो, चेंज इन वाई, वाई में चेंज इन एक्स, मीन्स आप स्लोप निकाल रहे हो, स्लोप निकाल रहे हो, किसका निकाल रहे हो, ऑफ लाइन ए बी का, ए बी का स्लोप निकाल रहे हो। बट हमने डेरिवेटिव को क्या बोला है, डिफरेंशिएशन को क्या बोला है, it is the rate of change. किस कैसा रेट ऑफ चेंज है, ये इंस्टांटेनियस है। मतलब ये जो चेंज हमने लिखा ये बहुत बड़ा चेंज है, क्योंकि ए से बी के बीच में एक्स चेंज हो रहा है, वाई भी चेंज हो रहा है, ठीक है। मींस जो ये आप डेल वाई बाई में डी एक्स लिख रहे हो, इसको आपने slope of line A B निकाला है, ठीक है। तो यहां पे आप इंस्टांटेनियस नहीं निकाल रहे, तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, डेल एक्स को और छोटा करना पड़ेगा।
This can not be the precise definition of the rate, that is we have to take delta x very small. वही बात मैंने बोली है कि डेल एक्स को हमें बहुत छोटा लेना पड़ेगा क्योंकि ये खुद से इस यहां से यहां में बदल ही तो रहा है, ठीक है। मान लो यार कोई ग्राफ अगर ऐसे जा रहा है, अगर मैं एट एनी इंस्टेंट की बात करूंगा तो मैं एक पॉइंट की बात करूंगा, सिर्फ एक पॉइंट की बात करूंगा, एक पॉइंट पे बात करूंगा। यहां तो पूरी एक लाइन है ना, ए और बी के बीच में तो एक्स और वाई की वैल्यू चेंज हो रही है, ठीक है। तो यहां पे आप लोग क्या करते हो कि इस डेल्टा एक्स को बहुत ज्यादा छोटा कर देते हो, इस डेल्टा एक्स को बहुत ज्यादा आप क्या कर देते हो बेटा जी, छोटा कर देते हो। मान लो मैं डेल्टा एक्स को बहुत ज्यादा छोटा कर रहा हूं तो ऑटोमेटिकली जो वाई की वैल्यू है, भाई वाई की वैल्यू वो भी तो कमी होगी। मान लो मैंने डेल्टा एक्स को यहाँ इतने को यहाँ पे कर दिया, बिल्कुल यहाँ पे, तो यहीं पे भाई छोटी सी वैल्यू आपको किसकी मिल रही है साथ में, डेल्टा एक्स के साथ साथ। देखो पहले वाई की वैल्यू, डेल्टा वाई की वैल्यू बहुत ज्यादा बड़ी थी, है ना, अब ये छोटा सा चेंज आ रहा है। समझ में आ रहा है कि डिफरेंशिएशन क्या है? Differentiation is the process of finding derivative. Derivative का मतलब क्या होता है? Instantaneous rate of change of of a function with respect to one of its variable. यहाँ पे हमने एक ग्राफ लिया हुआ जिसमें x एक वेरिएबल है और y जो है वो फंक्शन ऑफ x है। X में अगर बदलाव आएगा तो y में भी बदलाव आएगा। अगर मैं इस ग्राफ में a और b के बीच का स्लोप निकालूं तो मैं इसका मतलब लाइन ए बी का स्लोप निकाल रहा हूं, ठीक है। मतलब आप a और b में अगर चेंज निकालना चाहते हो तो आप डेल्टा वाई बाई में डेल्टा एक्स कर रहे हो, लेकिन ये बहुत बड़ा है, ये प्रिसाइज डेफिनेशन नहीं है इंस्टेंटेनियस की, क्योंकि इंस्टेंटेनियस तो एट एनी इंस्टेंट की बात होती है। मींस एग्जैक्ट एक्स पे एग्जैक्ट वाई कितना है, एग्जैक्ट एक्स पे वाई कितना है, वो बात करेंगे हम। इसलिए हम डेल्टा एक्स को बहुत ज्यादा छोटा कर देंगे। और Physics के अंदर जब आप डेल्टा एक्स को छोटा कर रहे हो, मींस आपने लिखा था del y by del x लिखा था, ये लिखा था। तो अगर आप इसको छोटा करोगे तो आप इसको छोटा करोगे किसको, मतलब अगर आप लिमिट लगा रहे हो किस पे, लिमिट लगा रहे हो डेल्टा एक्स पे, मीन्स उसको अप्रोच करवा रहे हो जीरो पे, तो ये जो delta x, delta y by delta x है, ये क्या बन जाएगा, ये delta y by delta x क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा d y by d x बन जाएगा। क्या बन जाएगा बेटा जी, d y by d x बन जाएगा, जिसको आप इस तरीके से लिख सकते हैं। क्लियर, समझ में आई चीजें? मतलब आप लोगों को चेंज ही लिखना है, but instantaneous rate of change of लिखना है, change of one of rate of change of a function with respect to one of its variable. Okay बेटा, चलिए, तो ये ग्राफ इस तरीके से समझाने के लिए है, ठीक है। मतलब जब मैं इसको बहुत ज्यादा छोटा कर रहा हूं, इस डिस्टेंस को, मतलब ये डेल्टा एक्स को बहुत ज्यादा छोटा कर रहा हूं, तो सिर्फ एक पॉइंट पे मैं स्लोप निकाल रहा हूं ना भाई, ऐसे सिर्फ एक पॉइंट के ऊपर बात आ जाएगी उस टाइम पे, फिर ये ए बी का चक्कर खत्म हो जाएगा, तो सही डेफिनेशन ये हो जाएगी फिर। ओके, चलिए आगे की तरफ देखिएगा, आगे की तरफ देखिए, कुछ फंक्शन है बेटा, फॉर्मूलाज हैं जो आप लोगों को पता होने चाहिए। जैसे कि यहाँ पे इसने लिखा कि डिफरेंशिएशन अगर हम करें कांस्टेंट की तो वो जीरो आती है। जैसे हमने लिखा कि मान लो ये एक ग्राफ है x और ये y के बीच में ग्राफ है, ठीक है। हमने बोला कि y की वैल्यू यहाँ पे कांस्टेंट है, y की वैल्यू यहाँ पे फाइव है, मान लो y की वैल्यू ऐसे फाइव, x बदलता जा रहा है लेकिन y की वैल्यू क्या आ रही है, कांस्टेंट आ रही है। अरे भाई इसका स्लोप क्या आने वाला है, इसका स्लोप क्या आने वाला है, क्या इसका स्लोप जीरो आने वाला है, यस और नो? हाँ जी फटाफट से बताइए, क्या इसका स्लोप जीरो आने वाला है? भाई इसका स्लोप क्या बनेगा, आपको पता है कि स्लोप अगर मुझे निकालना है, डिफरेंशिएशन करना है तो d y by d x करूंगा। मीन्स एक तरीके से आप y two minus y one करोगे, बट बहुत छोटा चेंज होता है ये, x two minus x one आप लोग करने वाले हो। तो यहाँ पे देखो यार y की भी वैल्यू वही है और x की भी, वाई टू की वैल्यू वही है और वाई वन की वैल्यू वही है, सेम है। तो इसका मतलब यहाँ पे क्या होगा, ऊपर जीरो बन गया, जीरो बन गया तो ओवरऑल क्या आ रहा है डिफरेंशिएशन, ओवरऑल differentiation कांस्टेंट का क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है। ओके, इसके बाद ये जनरल फॉर्मूला होता है बेटा। अगर आप लोगों के पास कुछ ऐसा दे रखा है कि y जो है वो दे रखा है x raise to power n, और आप लोगों को बोल दिया जाए, आप लोगों को बोल दिया जाए कि dy by D x जो है वो फाइंड आउट करिए, तो आप कैसे करोगे? ठीक है, आप लिखोगे देखो d बाय डी एक्स, यहाँ पे लिख दोगे आप x raise to power n, है ना, यही लिखोगे बेटा। अब पावर को आगे लिखेंगे, जिसकी वो पावर है उसमें से एक माइनस करेंगे, जिसकी वो पावर है उसमें से एक माइनस करेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से ये हमारा जनरल फॉर्मूला बनने वाला है। ऐसे अगर आप लोगों के पास log ई एक्स लिखा हो या फिर एल एन एक्स लिखा हो, मतलब नेचुरल लॉग की अगर आप डिफरेंशिएशन कर रहे हो, तो उसके लिए आप लोग क्या करोगे, जो एक्स है उसको वन बाय एक्स लिख दोगे। उसके लिए क्या करोगे, वन बाय एक्स लिख दोगे बेटा जी। Differentiation of sine is cos x होगी और differentiation of cos x is minus sine x होगी। ध्यान से देखो, ये साइन एक्स है तो कोस एक्स बनी और कोस एक्स है तो माइनस साइन एक्स बनेगी। ओके, सिमिलरली अगर टेन एक्स है बेटा हमारे पास तो वो सीकेंट स्क्वायर एक्स बनेगा, अगर कोट एक्स है तो वो माइनस कोसिकेंट स्क्वायर एक्स बनेगा। देखो ध्यान से, टेन सीकेंट स्क्वायर में कोट कोसिकेंट स्क्वायर में बन गया है। ओके, उसके बाद देखो सीकेंट एक्स की अगर हम करें तो वो सीकेंट एक्स टेन एक्स होगा, अगर डिफरेंशिएशन कोस एक्स की कर रहे हैं तो minus cos x cot x होगा, अगर एक्सपोनेंशियल की कर रहे हैं तो वो वैसे का वैसे ही आ जाएगा। अब यहाँ पे बहुत सारे बच्चे ये कंफ्यूजन क्रिएट कर लेते हैं कि यार नेगेटिव कहाँ कहाँ लगाएं, किस किस फॉर्मूले में नेगेटिव आएगा, याद कैसे करें। देखो यार, जब भी आप डिफरेंशिएशन करो, जब भी आप क्या करो डिफरेंशिएशन करो और यहाँ पर trigonometry फंक्शन आ जाए, कौन सा फंक्शन आ जाए बेटा, या trigonometry रेशियो आ जाए।
है ना, trigonometry रेशियो बोलो वो ज़्यादा सही रहेगा। जब यहाँ पे trigonometry रेशियो आ जाए और वो कहाँ से शुरू हो रहा हो, सी से शुरू हो रहा हो, तो आंसर आप लोगों का नेगेटिव में ही आएगा। देखो यहाँ पे कोस सी से शुरू हो रहा था तो नेगेटिव आंसर, यहाँ पे कोट है सी से शुरू हो रहा है तो नेगेटिव में आंसर, यहाँ पे कोसिकेंट एक्स है तो ये नेगेटिव में आंसर। क्लियर है? इस तरीके से आप लोग कर सकते हैं बेटा जी। तो ये हो गया आप लोगों का डिफरेंशिएशन, ठीक है। डिफरेंशिएशन में याद रखना कि आप लोगों को instantaneous rate of change of a function with respect to one of its variable निकालना होता है, मतलब आपको dy by D x निकालना होता है, ठीक है। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। उसके बाद ये कुछ फॉर्मूला जो आपको रटने ही पड़ेंगे। अब आ जाते हैं प्रोडक्ट रूल पे, अब आ जाते हैं प्रोडक्ट रूल पे बेटा जी, ठीक है। ध्यान से देखो यार, ध्यान से देखो कि यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि ये हमारे पास क्या है, यूवी है। यूवी का मतलब है कि भाई दो चीजें आप लोगों को दे रखी होंगी, जैसे कि मान लो कोई भी आप लोगों को y is equal to x, ठीक है, और कुछ भी दे रखा हो, जैसे यार sin x दे रखा है, जैसे मान लेते हैं, ठीक है, ये क्या दे रखा है, sin x दे रखा है बेटा जी। तो इसमें आप लोग क्या करने वाले हो, इसकी डिफरेंशिएशन आप कैसे करोगे, इसमें आप एक को पहले बाहर रख दोगे, डिफरेंशिएशन आप दूसरे की करोगे बेटा जी, दूसरे की आप क्या कर दोगे, डिफरेंशिएशन कर दोगे, प्लस फिर जिसकी डिफरेंशिएशन आपने करी नहीं है, ठीक है, किसकी नहीं करी है, एक्स की, अब उसकी डिफरेंशिएशन कर देंगे, और जिसकी हो गई है पहले डिफरेंशिएशन उसको लिख देंगे यहाँ पे। तो वही तो फॉर्मूला यहाँ पे बोला गया है कि अगर y is equal to u dot v है, y is equal to अगर u dot v है तो आप पहले u की बाहर रखो, मतलब u को बाहर रखो, डिफरेंशिएशन ऑफ सेकंड की कर दो, प्लस अब जिसकी नहीं हुई है, जैसे v की हो गई है तो v को ऐसे रख देंगे, u की नहीं हो तो इधर। प्रोडक्ट रूल में बीच में प्लस आएगा बेटा जी, प्रोडक्ट रूल में बीच में प्लस आने वाला है। अब ऐसे ही अगर मैं डिवीजन रूल की बात करूं तो डिवीजन रूल में क्या होगा कि मान लो अगर कुछ ऐसा दिया हो, u अपॉन में v दिया हुआ है, ठीक है, क्या दिया हुआ बेटा, u अपॉन में v, ऊपर वाले को u बोलेंगे, नीचे वाले को v बोलोगे। आप ऊपर वाले को एक नंबर बोल सकते हैं, नीचे वाले को दो नंबर बोल सकते हैं, आपकी मर्जी है, जैसा आपको सुटेबल लगे, जैसा आपको सही लगे बेटा जी, ठीक है। अब इसका डिवीजन रूल कैसे लगेगा, मतलब इसकी डिफरेंशिएशन कैसे करेंगे बेटा, इसको लिखेंगे, देखो dy by D x मुझे करना है। देखो सबसे पहली चीज, जो नीचे है उसको नीचे ही रहने दो, जो नीचे है उसको नीचे ही रहने दो, ठीक है। नीचे वाला है भाई इस पे बहुत ज्यादा होगा क्योंकि सारे उसके ऊपर बैठे हुए हैं, तो यहाँ पे लगा दो टू, ये पावर हो गई, ठीक है। तो नीचे वाले को तो अभी छेड़ेंगे नहीं, नीचे वाले को छेड़ेंगे नहीं, तो इसको एज इट इज लिखेंगे, ऊपर वाले की कर देंगे डिफरेंशिएशन, प्लस में क्या करेंगे बेटा जी, सॉरी प्लस नहीं है माइनस आएगा क्योंकि डिवाइड में है, ओके। अब v की डिफरेंशिएशन कर देंगे और u को एज इट इज रख देंगे, ठीक है। समझ आ गया या नहीं आया फटाफट से बताओ, समझ आ गया या नहीं आया फटाफट से बताओ। यहाँ पे भी वही हुआ था, जो हमारा u था उसको पहले ऐसे रख दिया, इसमें v की, फिर v को ऐसे रख दिया, ठीक है। तो आपको समझ में आना चाहिए इस तरीके से कि क्या बोला गया है, जब भी u बाय we की फॉर्म हो तो नीचे वाले का स्क्वायर करो, फिर जो नीचे है उसको एज इट इज लिख दो ऊपर, फिर डिफ्रेंशिएशन ऊपर वाले की माइनस जिसकी पहले नहीं हुई डिफ्रेंशिएशन अब उसकी करेंगे, जिसकी होगी उसको छोड़ देंगे। क्लियर है बेटा? इस तरीके से आप लोगों के पास ये दो रूल आते हैं, product rule and division rule बेटा जी, ठीक है। क्लियर है इतनी बातें? आगे बढ़ते हैं, कुछ क्वेश्चंस वगैरह हैं और यहाँ पे हम समझेंगे साथ में यार चेन रूल क्या होता है, एक बार इसको भी देख लेते हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे आप लोगों को क्या दिया हुआ है, यहाँ पे आप लोगों को दिया हुआ कि y is equal to कितना है बेटा जी, आपको दिया हुआ है y is equal to है कितना, sin x square plus में फाइव दे रखा है, ठीक है। और इसको ये बोल रहा है कि डिफ्रेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू किसके बेटा जी, विद रिस्पेक्ट टू x के डिफ्रेंशिएट करना है, ठीक है। आप इसको ना दो तरीके से कर पा, पा सकते हो, ठीक है। ध्यान से देखो कि इसने बोला विद रिस्पेक्ट टू x निकालो, बट यहां तो एक्स स्क्वायर प्लस फाइव है, ठीक है, एक्स स्क्वायर प्लस फाइव है। तो पहला तरीका तो यही है कि आप इसको कुछ पुट कर दो, x put करो कैपिटल X, और उसके अकॉर्डिंग फिर कर दो डिफ्रेंशिएशन, और मतलब अपना प्रोसेस कर दो। बट इसको सिंपल तरीका ही अपनाओ, मतलब जो चीज दी हो उसी को करते चलो। हमें पता है कि यार dy by D x अगर मैं लिखूंगा, हमें पता है कि dy by D x अगर मैं लिखूंगा तो मुझे मिलेगा कोस, ठीक है, और साथ में यहाँ पे इसका यही एंगल एज इट इज आ जाएगा, यही होगा या नहीं होगा भाई, डिफ्रेंशिएशन साइन के करूंगा तो कोस एक्स मिलेगा। अब ध्यान से देखो कि हम विद रिस्पेक्ट टू एक्स कर रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं बेटा जी, विद रिस्पेक्ट टू एक्स कर रहे हैं, बट यहाँ पे क्या है, एक्स स्क्वायर प्लस फाइव है, तो मतलब इसको भी तोड़ना पड़ेगा, यही है हमारा चेन रूल, इसको भी तोड़ना पड़ेगा और इसकी भी डिफ्रेंशिएशन करेंगे, क्योंकि डिफ्रेंशिएशन इज तोड़ना, डिफ्रेंशिएशन का मतलब ही क्या है बेटा जी, तोड़ना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे बनेगा ये cos x square plus five, ठीक है, और यहाँ पे ये आ जाएगा टू एक्स प्लस कॉन्स्टेंट है तो जीरो, मतलब ये ऐसे बचेगा, ठीक है। तो आप लोगों के पास सामने आंसर है two x cos x square plus five is the answer. Simple है, सिंपल है। आप इसको ऐसे भी कर सकते थे, मान लो अगर तुम्हें दिया होता हो कि y is equal to sine two x दे रखा है, ऐसे साइन टू एक्स दे रखा है, तो आप क्या करोगे, अगर आप यहाँ पे dy by D x कर रहे हो, अगर यहाँ पे आप dy by D x कर रहे हो तो साइन की क्या बनेगी, cos two x as it is. अब आप विद रिस्पेक्ट टू एक्स कर रहे हो तो इस टू एक्स को भी तोड़ो भाई साहब, इस टू एक्स को भी तोड़ो, क्योंकि डिफ्रेंशिएशन इज तोड़ना। आपने क्या किया है, डी एक्स डी एक्स का जो डेल्टा एक्स था उसको छोटा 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 करता लाए, तो इसका मतलब तोड़ा था ना आपने, तो वही काम है कि तोड़ रहे हो आप। तो यहाँ पे बनेगा ये टू बाहर आ जाएगा, कोस साथ में टू एक्स लगा दो बेटा जी, ठीक है। क्लियर, इतनी चीजें समझ में आ गई होंगी। चलो यार, तो प्रोडक्ट रूल समझ में आया, क्वोशेंट रूल समझ में आ गया, चेन रूल समझ में आ गया। अब आ जाते हैं एक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक पे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसमें हम मैक्सिमा मिनिमा को समझने वाले हैं बेटा जी। किसको समझने वाले हैं, मैक्सिमा मिनिमा को समझने वाले हैं बेटा, ठीक है। ओके, करें इसको, जस्ट अ मिनट।
चलिए अब ध्यान से देखो यार, हमने यहाँ पे एक ग्राफ बनाया हुआ है, ठीक है, हमने यहाँ पे एक ग्राफ बनाया हुआ, कोई भी फंक्शन है हमारे पास, मतलब कुछ भी एक इक्वेशन दे रखी होगी, उसके अकॉर्डिंग हमारे पास एक ग्राफ मिल रहा है। तो अब लोग एक चीज देखो यार, अगर इस ग्राफ का ये मैं बोलूं कि मैक्सिमम पॉइंट है या नहीं है, भाई इस ग्राफ का ये मैक्सिमम पॉइंट है या नहीं है, इस ग्राफ का ये मिनिमम पॉइंट है या नहीं है, क्या मैं इस ग्राफ का इसको मैक्सिमा बोल सकता हूँ, इसको मिनिमा बोल सकता हूँ? मतलब ये मैक्सिमम वैल्यू तक जा रहा है, ये मिनिमम वैल्यू तक जा रहा है, इसको बोल सकते हैं इसे, येस और नो। चलो तो इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है कि अगर मैं यहाँ पे स्लोप निकालूं, अगर मैं यहाँ पे dy by D x करूं, स्लोप निकालूं, तो वो क्या जीरो आएगा? हाँ यार, क्योंकि स्लोप अगर मैं निकालूंगा तो यहाँ पे एक लाइन ऐसे लगानी पड़ेगी, स्लोप निकाल रहा हूँ तो स्लोप निकाल रहा हूँ तो इसका मतलब वाई टू वाई वन की वैल्यू सेम आ रही है, और इसका मतलब यहाँ पे dy by D x zero. मतलब चाहे मैं बात करूं मैक्सिमा की, चाहे मैं बात करूं मिनिमा की, चाहे यहाँ पे निकालूं चाहे यहाँ पे निकालूं, तो भाई मेरे पास जो स्लोप है वो जीरो ही आ रहा है, मेरे पास जो स्लोप है वो जीरो आ रहा है। ओके क्लियर है बेटा? आपको देखो यार सबसे पहले एक चीज समझनी है, अगर मैं यहाँ पे स्लोप निकालूं इस पॉइंट पे तो ऐसे आप बना दोगे टेंजेंट, अगर यहाँ निकालोगे तो आप ऐसे टेंजेंट बना दोगे, है ना, और यहाँ निकालो तो ऐसे बना दोगे, अगर यहाँ छोटा सा निकाल रहे हो तो। आप एक चीज देखो यार हो क्या रहा है, आप एक चीज देखो, अगर हमने क्या बोला था, हमने बोला था कि जीरो से लेके 90 के बीच में जो स्लोप होता है वो बढ़ता जाता है, है ना। लेकिन अगर मैं यहां से ऐसे जा रहा हूं, यहां पहुंच रहा हूं, तो यहां पे जीरो स्लोप आ गया, ये तो बात समझ में आई। इसका मतलब पहले वैल्यू जो थी वो ज्यादा थी तो ये डिक्रीज डिक्रीज होके यहाँ पे जीरो आ रहा है। ओके, इतने बात सभी को समझ में आई, ठीक है जी। यहाँ पे भी स्लोप क्या होगा बेटा जी, जीरो होगा, यहाँ पे भी क्या होगा, स्लोप जीरो होगा, ठीक है। अब अगर आप इस साइड जाना शुरू करोगे, अगर आप इस साइड जाना शुरू करोगे, अब इस साइड अगर स्लोप निकालना शुरू करोगे तो स्लोप आप लोगों का इंक्रीजिंग होगा, जीरो से इंक्रीजिंग होगा, इंक्रीजिंग होगा, ठीक है बेटा। आप इस तरीके से मानो कि भाई यहाँ पे क्या हो रहा है कि ये जीरो हो रहा है, फिर से ये नेगेटिव में जाना शुरू होगा, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पे जीरो होगा, फिर से ये बढ़ना शुरू होगा। तो अभी यहाँ पे एक चीज इंपॉर्टेंट हम करने वाले हैं कि हमें ये तो मिल गया कि dy by D x किसके बराबर है, जीरो के बराबर है, ये पता लग गया, ठीक है, ये पता लग गया। अब एग्जैक्ट क्या पता लगेगा कि यार कहाँ पे मैक्सिमा है कहाँ पे मिनिमा है। देखो अगर मैं इसका स्लोप निकाल दूं, मतलब dy by D x का अगर मैं दोबारा से स्लोप निकालता हूं, dy by D x मतलब d y d square y upon d x square को अगर मैं लिखता हूं, यही कर रहा हूं ना भाई, तो ये वैल्यू अगर क्या आ रही है, नेगेटिव आ रही है, अगर नेगेटिव आ रही है तो ये इसका मतलब है कि मैक्सिमम वैल्यू है। यहाँ पे क्या होगा, मैक्सिमम वैल्यू ऑफ वाई हो, मैक्सिमम वैल्यू ऑफ वाई होने वाला है, मैक्सिमम वैल्यू ऑफ वाई होने वाला है। क्यों सर? क्योंकि देखो यार यहाँ पे स्लोप जीरो था ऊपर की तरफ जी, यहाँ पे क्या है स्लोप जीरो, अब जीरो के बाद क्या आ जाएगा, नेगेटिव ही होता जाएगा ना अब तो।
जीरो के बाद क्या होता चलेगा भाई, क्योंकि एंगल कितने से बड़ा है, एंगल कितने से बड़ा है भाई, नब्बे से बड़ा है, नब्बे से बड़ा है। तो जीरो के बाद मतलब इसका स्लोप का स्लोप निकाल रहा हूं, तो ये वैल्यू क्या देगा मुझे, नेगेटिव वैल्यू अगर देगा तो मतलब ये मुझे मैक्सिमम वैल्यू देगा किसकी, वाई की, ये याद रखो। अब अगर मैं यहाँ पे वही बात है कि अगर स्लोप का स्लोप निकाल रहे हैं, dy by D x का दोबारा से dy by D x कर रहे हैं, मतलब ऐसे dy by D x कर रहे हैं हम किसका, dy by D x का, यही तो कर रहे हैं हम। मीन्स आप लिख रहे हो डी स्क्वायर वाई बाय में डी एक्स स्क्वायर, जिसकी वैल्यू अगर क्या आ गई, पॉजिटिव आ गई, पॉजिटिव आ गई, क्योंकि यहाँ पे तो क्या था, नेगेटिव में जाके फिर जीरो, फिर अब ये पॉजिटिव में जाना शुरू होगा, पॉजिटिव में जाना शुरू होगा, है ना। एकदम से वैल्यू आप बोल रहे हो कि इंक्रीज हो रही है, एकदम से वैल्यू क्या हो रही है बेटा जी, इंक्रीज हो रही है। समझ में आया या नहीं आया, बताइए भाई जल्दी से सभी बच्चे। यहाँ पे स्लोप जीरो, यहाँ पे स्लोप जीरो, तो इसके तुरंत बाद क्या होगा, जो आपका स्लोप है वो पॉजिटिव बनना शुरू होगा। इसके तुरंत बाद दोबारा से जब dy by D x दो बार कर रहे हैं तो वो एकदम से नेगेटिव में वैल्यू जा रही है, घटना शुरू हो रहा है, माइनस होना शुरू हो रहा है। तो जब भी d square by d square y by d x square की वैल्यू अगर पॉजिटिव आ रही है तो इसका मतलब हमें वहां पे y की मिनिमम वैल्यू मिल रही है, हमें वहां पे y की मिनिमम वैल्यू मिल रही है बेटा जी। तो ये कंडीशन आप लोगों को याद रखनी पड़ेगी बेटा जी, ये कंडीशन आप लोगों को याद रखनी पड़ेगी। ओके, समझ में आ रही हैं चीजें, जल्दी से बताइए सभी। दोबारा से देखो, यहाँ पे dy by D x निकाल रहे हैं, यहाँ पे dy by D x निकाल रहे हैं तो जीरो ही हो रहा है भाई, मतलब dy by D x जो है वो जीरो है कहाँ पे, मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू ऑफ किसकी, y पे। अगर दोबारा से मैं इनका डिफरेंस स्लोप निकालता हूँ तो यहाँ के बाद दोबारा से क्या होगा भैया, यहाँ के बाद दोबारा से अब क्या होने वाला है, ध्यान से देखो कि अगर आप लोग देखो यहां से जस्ट एकदम से स्लोप जो होगा थोड़ा सा भी अगर सरकते हो तो नेगेटिव में जा रहा है। तो अगर d square y upon d x square की वैल्यू अगर नेगेटिव आ रही है तो मतलब वो y की मैक्सिमम वैल्यू है, अगर पॉजिटिव आ रही है तो वो y की मिनिमम वैल्यू है। बस ये प्रोसेस याद रखना, सारा काम हो जाएगा। इसी पे बेस्ड एक क्वेश्चन करवा देता हूं, ध्यान से देखिएगा। इन्होंने बोला है कि आप लोगों के पास एक इक्वेशन है y is equal to twenty five x square plus five minus ten x है, ठीक है। और ये बोल रहा है कि मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू निकालनी है आप लोगों को इस फंक्शन की, मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू निकालनी है आप लोगों को इस फंक्शन की। ओके, तो सबसे पहला काम क्या है यार, dy by D x निकालो और उसको जीरो के पुट कर दो, है ना। तो dy by D x निकालेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा, ट्वेंटी फाइव इंटू में आ जाएगा टू एक्स, कॉन्स्टेंट की जीरो होगी, ये होगी माइनस टेन, है ना, क्योंकि कॉन्स्टेंट बाहर, d x by d x is one. तो आपके पास क्या मिला, आपके पास मिला ट्वेंटी फाइव को टू एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टी एक्स माइनस टेन ये मिला। अब dy by D x को अगर मैं जीरो पुट कर दूं तो मुझे क्या मिलेगा, fifty x is equal to ten, means x की वैल्यू इज वन बाय फाइव आ गई मेरे पास, ठीक है। अभी तो सिर्फ मेरे पास x की वैल्यू कितनी आई है बेटा जी, वन बाय में फाइव आई है। मेरे पास x की वैल्यू कितनी आई है बेटा जी, वन बाय में फाइव आई है। अगर मैं अब दोबारा से अगर इसका मतलब इसका या तो डबल स्लोप निकाल दो या इसका एक बार स्लोप निकाल दो, ठीक है। मीन्स आप यहाँ पे डी स्क्वायर वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वायर अगर कर रहे हो, ठीक है, तो उसकी वैल्यू अगर नेगेटिव आएगी तो मैक्सिमम वैल्यू बनाई जाएगी, अगर मिनिमम पॉजिटिव आ जाएगी तो मिनिमम वैल्यू होगी वाई की, ठीक है। तो चलो निकालते हैं, यहाँ पे क्या बनेगा, ये मतलब है कि आप डी वाई इसका निकाल रहे हो, आप डी वाई डी एक्स कर रहे हो फिफ्टी एक्स माइनस टेन का ना, इसका कर रहे हो फिफ्टी एक्स माइनस टेन का कर रहे हो, तो ये हमें क्या मिलने वाला बेटा, ये हमें मिलेगा फिफ्टी, और ये प्लस वैल्यू है, कैसी वैल्यू है, प्लस, ठीक है। तो इसका मतलब हमें मिनिमम वैल्यू मिलने वाली है, मतलब ये जो चीज होगी ये हमें मिनिमम वैल्यू पे मिलेगी, ये हमें मिनिमम वैल्यू मिल रही है। मतलब जो हम यहाँ पे बात कर रहे हैं कि मैक्सिमम मिलेगा या मिनिमा, तो आप बोलोगे मिनिमा मिलेगा, ठीक है। मिनिमा वैल्यू ये जो मिलेगा ये y की किस वैल्यू पे मिलने वाला है, हाँ जी, ये y की किस वैल्यू पे मिलने वाला है उसकी बात कर लेते हैं। Y की किस वैल्यू पे मिलने वाला है उसकी बात कर लेते हैं। वो कैसे निकालेंगे आप लोग, x की वैल्यू को यहाँ पे पुट करेंगे, तो y is equal to twenty five, one by five का square is one by twenty five है ना, plus five minus one, sorry one नहीं है टेन है, वन बाई फाइव, ठीक है। तो ये इससे कट, यहाँ पे आ गया वन प्लस फाइव, और ये इसको कट करेगा तो टू आ गया, माइनस का two means six minus two is four, six minus two is four बेटा जी, ठीक है। तो y is equal to four पे आप लोगों को क्या मिलने वाला है, आप लोगों को मिलने वाला है बेटा जी मिनिमम, ठीक है। ओके, समझ में आया, यस और नो? क्योंकि देखो हमारी कंडीशन क्या कहती है, हमारी कंडीशन क्या कहती है कि अगर d y d square y by d x square की वैल्यू अगर नेगेटिव है तो वो मैक्सिमम वैल्यू ऑफ वाई है, ठीक है। अगर मतलब वो मैक्सिमा का केस है और उस टाइम पे हम y की वैल्यू निकाल लेंगे, लेकिन अगर तुम निकाल दो मिनिमा, मतलब अगर तुम्हारे पास वैल्यू पॉजिटिव आ रही है तो वो मिनिमा का केस है, ठीक है। वो किसका केस है बेटा जी, मिनिमा का केस होने वाला है। तो मेरे ख्याल से सभी को चीजें समझ में आई होंगी, यस और नो। किस प्रोसेस से आप लोगों को ये करना था समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, अब आ जाते हैं यार integration पे। डिफरेंशिएशन हो चुका है, डिफरेंशिएशन कुछ ज्यादा मुश्किल नहीं है, बिल्कुल सिंपल सा है। तो अभी बात करते हैं डिफरेंशिए integration की। एक बार दोबारा से देख लो इस प्रोसेस को निकालने का जो तरीका है बेटा। मैक्सिमम मिनिमा अगर तुम्हें बोला गया है फाइंड आउट करने को तो आपका क्या काम है, dy by D x को जीरो पुट करना है, फिर आपको डबल उसका मतलब डबल डेरिवेटिव निकालना। अगर वो नेगेटिव आए तो वो मैक्सिमम वैल्यू कहलाएगी, अगर वो नेगेटिव पॉजिटिव आए तो वो मिनिमम वैल्यू कहलाएगी। अब वो मैक्सिमा और मिनिमा पे y की क्या वैल्यू रहने वाली है वो हम फाइंड आउट करने वाले हैं, वो हम फाइंड आउट करने वाले हैं, ठीक है।
तो for minimum value of y जो होगा d square y d x square जो होगा वो हमारा पॉजिटिव होने वाला, तो ये मिनिमा का केस रहेगा। ऐसे ही यहाँ पे वही तो है, जो हमारी डबल डेरिवेटिव की वैल्यू आई थी वो कैसी आई थी बेटा जी, 50 आई थी, जो कि पॉजिटिव है। ठीक है, समझ आया। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं, अब चलते हैं integration पे। डिफरेंशिएशन में हमने क्या किया था, चीजों को तोड़ा था, छोटा किया था। अब बात करते हैं कि integration में क्या होता है। integration का मतलब है यार कि आप सम कर रहे हो। integration का मतलब है कि आप लोग क्या करोगे, सम करोगे बेटा जी। क्या करोगे बेटा जी, सम करोगे, मतलब आप बोल दो कि समेशन करोगे। ठीक है, तो डिफरेंशिएशन में तोड़ा था चीजों को, इसमें समेशन कर रहे हैं, तो आप बोल सकते हो कि integration is the reverse process of differentiation. आप क्या बोल सकते हो इसको, रिवर्स प्रोसेस ऑफ डिफरेंशिएशन बोल सकते हो, reverse process of of differentiation आप इसको बोल सकते हो बेटा जी। ठीक है, क्लियर है इतनी बातें। रिवर्स प्रोसेस ऑफ डिफरेंशिएशन आप इसको बोल सकते हो। मतलब वहां पे आप लोगों को एक फंक्शन दिया हुआ था, उसका आप डेरिवेटिव निकाल रहे थे, है ना, यही कर रहे थे। आपको मान लो y is equal to कुछ दिया हुआ था, तो आपको एक फंक्शन दिया हुआ था, है ना, तो आप उसका डेरिवेटिव निकाल रहे थे। यहाँ पे रिवर्स होगा, मतलब आप लोगों को क्या दिया होगा, यहाँ पे आपको डेरिवेटिव गिवन होगा, ठीक है, और आप उसका फंक्शन निकाल रहे होंगे। तो integration मतलब उल्टा प्रोसेस है। integration क्या है, उल्टा प्रोसेस है। वहां पे तोड़ा जा रहा था चीजों को, वो डिस डिफरेंशिएशन था, मतलब आप डिसइंटीग्रेट कर रहे थे। यहाँ पे तोड़ेंगे, तोड़ेंगे नहीं, जोड़ेंगे तो इसको समेशन बोलेंगे। It is the reverse process of reverse process of differentiation. ठीक है, मतलब जो फॉर्मूलाज आपने पढ़े थे वो भी चेंज हो जाएंगे। चलिए, अगर मान लो बेटा मैं यहाँ पे एक ग्राफ बनाऊं, किसके बीच में, y एंड x के बीच में। अगर मैं यहाँ पे एक ग्राफ बनाऊं y एंड x के बीच में, ठीक है, और यहाँ पे इस तरीके से एक लाइन लगा दूं, तो क्या आप इसके नीचे का एरिया निकाल सकते हैं? क्या आप इसके नीचे का एरिया निकाल सकते हैं? यस, निकाल सकते हैं यार, इसके नीचे का एरिया इजीली हम फाइंड आउट कर देंगे। या फिर आप बोलो कि यहाँ पे आप क्या कर रहे हो, आप इसका जो एरिया निकाल रहे हो वो सिंपली इसका जो भी नीचे का पोर्शन है उसको शेडेड करके निकाल रहे हो। ठीक है, निकाल रहे हो बेटा जी, ऐसा ही निकाल रहे हो। ओके ओके, लेकिन अगर यार ग्राफ, मतलब अगर इस लाइन के अलावा कुछ और आ जाए, मान लो अगर ऐसा आ जाए, अरे हम्म अगर मान लो ग्राफ कुछ ऐसा आ जाए इसके अलावा, ये तो सीधी लाइन थी, तो आप इसके नीचे का जो शेडेड एरिया है उसको निकाल पाओगे। अगर मान लो इसके यहाँ पे ग्राफ जो हो y और x के बीच में अगर ग्राफ जो हो वो अगर कुछ ऐसा आ जाए, तो भी आप क्या कर सकते हो, इसके नीचे का जो शेडेड पोर्शन होगा उसका आप एरिया फाइंड आउट कर सकते हो। यस और नो, उसका आप एरिया फाइंड आउट कर सकते हो। लेकिन अगर ग्राफ कुछ इस टाइप का हो जैसे आप लोगों के पास गिवन है, ठीक है, लेकिन ग्राफ अगर कुछ इस टाइप का हो जैसा कि आपके पास एरिया गिवन है।
मान लो ये आ जाए, ठीक है। तो इसमें देखो यार, इसमें देखो हम डिफरेंशिएशन में क्या कर रहे थे कि जो स्लोप निकाल रहे थे d y by d x, वो इंस्टेंटेनियस निकाल रहे थे, मतलब जो रेट चेंज हो रहा था वो इंस्टेंटेनियस हो रहा था। यहाँ पे अगर ग्राफ कुछ इस टाइप का आ जाए आप लोगों के पास, तो इसके नीचे का एरिया निकालना बड़ा मुश्किल हो जाता है, ठीक है, क्योंकि आपके जो स्लोप है वो हर पॉइंट पे अलग अलग आ रहे होंगे, आपके जो स्लोप है वो हर पॉइंट पे अलग अलग आ रहे हैं भैया, है ना, समझ में आ रही है। यहाँ पे थीटा वन होगा, यहाँ पे थीटा टू, यहाँ पे थीटा थ्री होगा, ठीक है। तो भाई साहब इसका एरिया वो कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो हम क्या कर देते हैं, हम इसके नीचे का जो एरिया है, जैसे इस कर्व को मैंने यहाँ पे बनाया, यहाँ पे बनाया, तो यहाँ पे मैंने क्या किया कि एक d y by d x अगर मुझे निकालना है, मतलब इसके नीचे का अगर एरिया मुझे निकालना है, इस इस कर्व के नीचे का अगर एरिया मुझे निकालना है, तो उसको कैसे करूंगा, उसके लिए मैंने क्या किया कि यहाँ पे इतना पोर्शन कट किया, एक स्ट्रिप कट करी जिसकी ये जो लेंथ है वो डी एक्स है, और सभी स्ट्रिप की जो लेंथ है वो मैंने डी एक्स ही रखी, सभी स्ट्रिप की जो लेंथ है वो मैंने डी एक्स ही रखी। मतलब पहली की जो हाइट होगी वो वाई वन होगी, दूसरी की वाई टू होगी, तीसरी की वाई थ्री होगी, चौथी की वाई फोर होने वाली है। तो अब अगर आप एक स्ट्रिप का अगर एरिया निकालना चाहते हो बेटा जी, अगर आप एक स्ट्रिप का एरिया निकालना चाहते हो तो आप क्या करते, आप वाई वन इंटू में डी एक्स कर देते, दूसरी का निकालते तो आप वाई टू डी एक्स कर देते, तीसरी का निकालते तो आप वाई थ्री डी एक्स कर देते, चौथी का निकालते तो आप लोग वाई फोर डी एक्स कर देते। यस और नो, यही करते या नहीं करते? और तुम क्या करते कि सबको जोड़ दो, टोटल एरिया निकालना तो सबको जोड़ दो, ये जो वाई वन डी एक्स है plus y two d x है plus y three d x है प्लस वाई फोर डी एक्स है, इसको वाई एन डी एक्स तक ले जाते और जोड़ देते अगर तुम्हें टोटल एरिया निकालना होता, ठीक है, जैसा कि ये समेशन दिखा रखा है। लेकिन ध्यान से समझो यार, जब आप इस कर्व के नीचे के स्ट्रिप बना रहे हो, जब आप इस कर्व के नीचे स्ट्रिप बना रहे हो तो आप स्ट्रिप में सिर्फ इतना एरिया फाइंड आउट कर रहे हो, मतलब इसका एरिया फाइंड आउट कर रहे हो, आप सिर्फ इतने पोर्शन का एरिया फाइंड आउट कर पा रहे हो, आप इसका नहीं कर पा रहे हो इतने पोर्शन का। तो इसको निकालने के लिए क्या किया गया, integration के सिंबल को रिप्लेस किया गया किससे बेटा जी, एक सुंदर से सिंबल इससे, जिसको हम integration का सिंबल बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं, integration का सिंबल बोलते हैं। तो जो वाई डी एक्स हम कर रहे थे बार बार, मतलब जो सबको जोड़ रहे थे, उसको अब हम किस तरीके से जोड़ेंगे, मतलब अब उसको हम इस तरीके से लिखेंगे, वाई डी एक्स हम उसको लिखने वाले। क्लियर इतनी बात है। उसको क्या लिखने वाले बेटा जी, वाई डी एक्स हम लिखने वाले, क्योंकि पहले क्या कर रहे थे आप, जब टोटल एरिया निकाल रहे हो तो पहले तो आप ये कर रहे थे ना कि वाई वन डी एक्स लिख दो भाई साहब, प्लस में वाई टू डी एक्स लिख दो, प्लस में वाई थ्री डी एक्स लिख दो। आप ऐसे करते करते लास्ट तक जा रहे थे और इसकी समेशन करके हमने ये बना दिया था, ठीक है, उसकी समेशन करके हमने ये बना दिया। लेकिन हम हर स्ट्रिप में थोड़ा सा एरिया छोड़ रहे हैं तो उसको रिप्लेस कर दिया गया, मतलब अगर इसका एरिया निकालना है तो रिप्लेस किया गया एक सिंबल से जो कि इस टाइप का होता है, और ये जो वाई आई डी एक्स है इसको सीधा लिख दिया वाई डी एक्स, क्या लिख दिया, वाई डी एक्स, ठीक है, ओके बेटा। तो ये होता है बेटा जी integration, ये होता है integration. आगे जब बहुत सारे सम करेंगे तो बहुत सारी चीजें तुम्हें समझ में आने वाली है। जैसे integration हमारे पास दो तरीके के हैं बेटा जी, इंडेफिनेट एंड डेफिनेट, ठीक है, इंडेफिनेट एंड डेफिनेट। फर्क क्या है? इंडेफिनेट में क्या होगा, लिमिट नहीं दी गई आप लोगों को। जैसे कि अभी हमने क्या लिखा है, अभी हमने लिखा y dx लिखा हमने, है ना। अगर मान लो मैं बोलूं कि x y की जो वैल्यू वो है x raise to power n, तो आप इसको कैसे लिखोगे, आप लिखोगे xn dx लिख दोगे, है ना। क्या यहाँ पे कोई लिमिट लगी हुई है? भाई बताया नहीं हुआ कि कहां से कहां जोड़ना है, यहां से यहां जोड़ना है, क्या जोड़ना, कुछ नहीं बताया हुआ। यहाँ पे हमेशा नीचे की तरफ हमेशा क्या करते हैं हम, इनिशियल चीजों को लिखते हैं, ठीक है। हम नीचे की जगह यहाँ पे इनिशियल, ठीक है, या फिर बोल सकते हो लोअर लिमिट होती है हमारी, आप इसको लोअर लिमिट भी बोल सकते हो। नीचे हमें लोअर लिमिट लिखनी होती है और यहाँ पे अपर लिमिट लिखनी होती है। मैं बता रहा हूं लिखनी होती है। लिमिट हम दो तरीके से करते हैं, एक इंडेफिनेट और डेफिनेट, जिसमें आप लोगों के पास लिमिट दे रखी होंगी कि कहां से शुरू होकर कहां तक integration करनी है। जैसे यहाँ पे ये बता देता कि x की इतनी वैल्यू से लेके x की इतनी वैल्यू तक जाना है, है ना, ठीक है। तो भाई फिर आप लोग क्या करते हैं, उसको बोलते हैं डेफिनेट integration, ठीक है। क्या करते हैं, डेफिनेट integration उसको बोलते हैं। लेकिन अगर कोई लिमिट नहीं दे रखी, जैसे कि यहाँ पे है, यहाँ पे कुछ नहीं दे रखा, यहाँ पे कुछ नहीं दे रखा, तो आप क्या कर देते हैं, जो भी integration करते हैं, अभी इस, इस फॉर्मूले को समझाऊंगा बट अभी के लिए समझो कि जो भी हम integration करके अपना रिजल्ट लिखते हैं उसमें प्लस हम सी कर देते। Plus c is what, plus c is the integration constant, plus c is the integration constant. अगर हम जनरल फॉर्मूले की बात करें किसकी, integration की, कि जैसे मान लो आप लोगों को बोला कि y is equal to x raise to power n है और इसकी डिफरेंस integration हमें करनी है, ठीक है। मतलब आप करोगे यहाँ पे y dx, तो क्या हो जाएगा, ये ये हो जाएगा x raise to power n dx हो जाएगा, है ना। ये कर रहे हो तो integration कैसे होती है, जैसे डिफरेंशिएशन में तो पावर आगे आ जाती थी, ध्यान से सुनो, डिफरेंशिएशन में पावर आगे आ जाती थी, integration में क्या होगा कि जो पावर दे रखी है उसमें एक ऐड कर देते हैं बेटा, नीचे भी क्या कर देते हैं, जो पावर है उसको नीचे लिख देते हैं, बस ये याद रखो। ध्यान से सुनो कि जो पावर है उसमें एक ऐड करेंगे और जो पावर बनी उसको नीचे लिख देंगे। और यहाँ पे आप बोलोगे कि n जो है वो नॉट इक्वल टू किसके है बेटा जी, not equal to minus one है, ठीक है, माइनस वन नहीं होना चाहिए, ये याद रखना है कि x की पावर कुछ भी आप माइनस वन नहीं कर पाओगे, ओके, x की पावर कुछ भी आप माइनस वन नहीं कर पाओगे। अब ध्यान से देखो, यहां पे कोई लिमिट नहीं दी हुई, तो इसलिए मैं यहां पे क्या लगा दूंगा, एक c लगा दूंगा। C is the integration constant, okay, c is the integration constant. तो लिमिट दी है तो डेफिनेट integration, लिमिट नहीं दी हुई तो कांस्टेंट लगाएंगे, integration कांस्टेंट लगाएंगे, ओके बेटा, इंडेफिनेट हो जाएगी। ये कुछ फॉर्मूलाज हैं, जैसे कि हमारा जनरल फॉर्मूला जो कि ऑलरेडी मैंने आप लोगों को बता दिया है कि किस तरीके से आप लोग कर सकते हैं।
ठीक है, मान लो अगर यहाँ पे कुछ ऐसा दिया होता है कि x raise to power three d x होता, ठीक है, अगर ऐसा दिया होता तो आप क्या कर देते इसको, भाई पावर में एक ऐड कर दो, पावर में क्या कर दो बेटा जी, आप एक ऐड कर दो, नीचे वही पावर लगा दो, प्लस में कर दो सी, इंटीग्रे, integration कांस्टेंट। क्या लिखोगे, integration कांस्टेंट लिखोगे बेटा जी। क्या समझ में आई इतनी बातें, यस और नो? चलो अगर मान लो आप लोगों के पास दे रखा है one by x d x दे रखा है, अब बहुत सारे बच्चे देखो यहाँ पे इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि एक्स माइनस वन है, बट एक्स माइनस वन नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो आप इसको सीधा क्या करोगे बेटा, देखो डिफरेंशिएशन और integration में इनवर्स का रिलेशन है, तो वहां पे आपने लॉग ई एक्स या एल एन एक्स का जो डिफरेंशिएशन किया था वो वन बाई एक्स था, यहाँ पे वन बाई एक्स का जो integration करेंगे वो लॉग की फॉर्म में बनेगा, लॉग ई एक्स प्लस में लगा देंगे सी, integration कांस्टेंट, या फिर इस, आप इसको नेचुरल लॉग लिख सकते हैं, प्लस में सी कर देंगे, ठीक है, क्लियर है बेटा। इसी तरीके से अगर मैं integration करूंगा साइन एक्स डी एक्स की, अगर integration कर दूं साइन एक्स डी एक्स की, अगर मैं integration कर दूं, वहां पे साइन को जब डिफ्रेंशिएट किया जा रहा था तो कोस मिल रहा था, बट क्या मिल रहा था, पॉजिटिव का मिल रहा था, बट यहाँ पे साइन का जब integration होगा तो वो माइनस कोस एक्स मिलेगा और प्लस में सी हो जाएगा। सिमिलरली अगर आप integration of cos x d x लिख रहे हो तो वो क्या बनेगा बेटा, कोस को डिफ्रेंशिएट इंटीग्रेट करेंगे तो साइन आएगा, वहां पे क्या आ रहा था, माइनस साइन एक्स आ रहा था। आप लोग देखो कोस को अगर हम कर रहे थे, अगर हम कोस को कर रहे थे, मैं दिखा देता हूँ यहाँ पे, अगर हम कोस को कर रहे थे बेटा ये रहा, ठीक है, कोस को डिफ्रेंशिएट करें तो माइनस साइन एक्स आ रहा था, बट अभी क्या होगा, प्लस का बनेगा। अभी क्या होगा बेटा जी, ये प्लस का बनने वाला है, तो कोस बनेगा साइन एक्स और प्लस में सी हो जाएगा, ठीक है। तो इसी तरीके से integration of e x is e x बनेगा, integration of e x d x अगर करेंगे तो वो ई एक्स ही बनने वाला है, और वहां पे आपने डिफरेंशिएशन टेन एक्स की करे तो, तो क्या मिला था तुम्हें, सीकेंट स्क्वायर एक्स मिला था। ध्यान से देखो वहां पे जाके, वहां पे जाके देखो, अगर तुमने डिफरेंशिएशन ऑफ टेन एक्स करा था, अगर डिफरेंशिएशन ऑफ ने टेन एक्स करा था तो सीकेंट स्क्वायर एक्स मिला था। अब अगर मैं सीकेंट स्क्वायर एक्स का integration कर रहा हूं तो मुझे टेन एक्स मिलेगा, बस ये याद रखना, रिवर्स प्रोसेस है ये और कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो ये कुछ फॉर्मूलाज हैं जो आपको याद रखने हैं, ये सारे एक बार से नजर मार लो, सारे एक बार से नजर मार लो बेटा जी, बहुत ज्यादा जरूरी है। अब इन्हीं पे बेस्ड कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। जैसे कि इन्होंने बोला कि इंटीग्रेट करना है किसको, इंटीग्रेट करना है किसको, फाइव क्या लिखा है, x square plus three x minus two d x लिखा हुआ है, है ना। तो आप क्या करो यार, सबके साथ इसको integration लिख दो, five x square d x कर दो ऐसे, प्लस में ऐसे थ्री एक्स डी एक्स कर दो, माइनस टू डी एक्स कर दो। अब इंटीग्रेट कर दो इसको, क्या दिक्कत है, सबके साथ कर देते हैं ना भाई, प्लस दे रखा माइनस दे रखा, सबके साथ लगा दो। तो यहाँ पे बनेगा क्या कि पावर में एक ऐड कर देंगे, है ना, तो पावर होगी थ्री, नीचे आ जाएगा थ्री, प्लस x की पावर यहाँ पे कितनी है वन, तो इसका मतलब यहाँ पे टू आ जाएगा और यहाँ पे भी टू आ जाएगा। यहाँ पे माइनस टू बाहर आएगा क्योंकि कांस्टेंट है, कांस्टेंट को integration से भी बाहर रखना, जैसे डिफरेंशिएशन में रखा था यहाँ पे रखेंगे। और integration ऑफ डी एक्स, इसको क्या लिखूंगा बेटा, इसको मैं एक्स लिखूंगा। सर ऐसा क्यों बोल रहे हो आप, इसको एक्स कैसे लिखोगे, और प्लस में लगा दूंगा सी। ध्यान से देखो, मैं कर रहा हूं integration ऑफ डी एक्स, ये कर रहा हूं, और इसको मैं बोल रहा हूं कि इसको मैं एक्स लिखने वाला हूं। अरे भाई इसका मतलब यही तो है कि यहाँ पे एक्स की पावर जीरो होगी और यहाँ पे डी एक्स होगा, यही तो है भाई, यहाँ पे एक्स की पावर जीरो होगी डी एक्स होगा, यही तो है। तो इसका मतलब कि पावर में एक ऐड करूंगा, नीचे क्या करूंगा भाई, पावर में एक ऐड करूंगा ना, तो मेरे पास क्या मिल रहा है, एक्स मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। तो इसलिए जब भी आप integration ऑफ डी एक्स करोगे, integration ऑफ डीपी करो, integration ऑफ dt करो, तो आप सीधा dx का x बना दो, dt का t बना दो, dp का p बना दो और dc का c बना दो, इस तरीके से बेटा, ठीक है। समझ आया, आंसर मैच हो गया, ओके। अगर मान लो बेटा जी कुछ ऐसा हो कि आप लोगों को बोल दिया जाए कि इंटीग्रेट करो one upon four x plus में फाइव, ऐसे है, इसको इंटीग्रेट करो, वन अपॉन की फॉर्म में दिया हुआ है, ठीक है, वन अपॉन की फॉर्म में दिया हुआ है, तो आप या तो इसको ऐसे कर सकते हो कि पुट कर लो यार फोर एक्स प्लस फाइव को आप एक्स पुट कर लो, एक्स मीन्स ये कुछ ऐसा हो जाएगा कि one by x d x हो जाएगा, और आपको पता है कि वन अपॉन एक्स की जो फॉर्म होती है वो लॉग में जाती है integration में, अभी फॉर्मूले में पढ़ा था। तो यहाँ पे बन जाएगा ये क्या, ये बन जाएगा लॉग, या फिर एल एन में लिख सकते हो, नेचुरल लॉग में लिख सकते हो, आपकी मर्जी है। एल एन किसकी कर रहे हो भाई, जो नीचे है वन अपॉन एक्स, तो वो साथ में एक्स आ जाएगा, तो यहाँ पे बन जाएगा फोर एक्स प्लस में फाइव। लेकिन सुनो यार, आप dx के साथ कर रहे हो ना integration, तो यहाँ तो ये फोर एक्स प्लस फाइव है, जैसे डिफरेंशिएशन में जब x के अलावा कुछ भी ऐड हो रहा था, कुछ भी पावर थी, तो उसको हम दोबारा से तोड़ रहे थे, तो यहाँ पे भी उस चीज को तोड़ेंगे। वहां क्या था, वहां देखो बेटा जी मैं बताता हूं तुम्हें, मैं डिफरेंस आपको बता देता हूं साथ के साथ ताकि कंफ्यूजन क्रिएट ना हो किसी के माइंड में। यहाँ पे क्या था, जो ये चीज को तोड़ रहे थे ना, तो उसको हम तोड़ के इसके साथ मल्टीप्लाई कर रहे थे, बट integration में जब भी तोड़ेंगे उसके नीचे लिखेंगे, integration में जब भी तोड़ेंगे उसके नीचे लिखने वाले हैं बेटा जी, ठीक है। तो मतलब यहाँ पे हम डिफरेंशिएशन करेंगे, डी बाई डी एक्स करेंगे और यहाँ पे लिख देंगे फोर एक्स प्लस में फाइव, ठीक है, डिफरेंशिएशन करेंगे तो सिंपल है डिफरेंशिएशन, तो क्या बचेगा यहाँ पे फोर बाहर आएगा, डी एक्स की अगर एक्स की कर रहे हैं तो d x upon d x तो वन हो जाएगा और कॉन्स्टेंट जीरो। इसका मतलब आप लोगों के पास आंसर क्या आएगा, one by four l n four x plus में फाइव और प्लस में integration कांस्टेंट सी आ जाएगा, ठीक है। यस और नो फटाफट से एक बार सभी बच्चे बताइए बेटा जी, क्या इतनी बातें समझ में आई है?
ठीक है बेटा, चलिए अब आगे की तरफ चलते हैं। आगे क्या कहता है, integration by substitution method, integration by substitution method. और इसके अलावा बेटा जी हमारे पास एक आएगा, एक मिनट, integration बाय पार्ट्स, वो भी बहुत अच्छा सा क्वेश्चन है, integration बाय पार्ट्स वाला, ठीक है, वो भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। बट पहले आप integration बाय सब्स्टिट्यूशन समझ लो। देखो बेटा जी यहाँ पे आप लोगों के पास दे रखा है टू एक्स, ध्यान से देखो, आप लोगों के पास दे रखा है टू एक्स, ई की पावर कितना है एक्स स्क्वायर और डी एक्स दे रखा है। बोला जा रहा है कि इसको आपने क्या करना है, इंटीग्रेट करना है इसको, ठीक है। बट ध्यान से देखो यार, इस क्वेश्चन में हम क्या करें, इस तरीके के क्वेश्चन में हमें बेटा जी पुट करना होता है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे बोलूं कि अगर मैं पुट कर दूं एक्स स्क्वायर को टी पुट कर दूं, सर आपको क्या पता कि एक्स स्क्वायर को टू टी पुट करेंगे, भाई हमें खुद से चेक करना होता है, माइंड में रखना होता है, वो प्रैक्टिस करने से आ जाएगा। तो यहाँ पे देखो अगर मैं इसको डिफ्रेंशिएट करूंगा तो ये बनेगा टू एक्स, यस और नो, ठीक है, और ये बन जाएगा क्या यहाँ पे डी टी बाई में डी एक्स, यस और नो, यही बनेगा, यस और नो, मतलब मैंने यहाँ पे D T by D X किया तो मेरे पास ये आंसर आ गया, ओके। अब अगर मैं इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करूं तो मुझे मिल रहा है two x d x is equal to कितना है, डी टी है। तो भी ध्यान से देखो यार, टू एक्स डी एक्स की वैल्यू डी टी आ गई है, कितनी आ गई है डी टी, और ई रेस टू पावर जो एक्स स्क्वायर है उसको मैंने टी माना था, तो यहाँ पे e raise to power t है। तो क्या अब ये सिंपल नहीं हो गया, क्या ये अब सिंपल नहीं होगा, क्योंकि तुम्हें पता है कि एक्सपोनेंशियल की अगर हम integration कर रहे हैं तो वो एज इट इज आ जाता है। तो आप इसको करोगे तो ये e raise to power t ही बनेगा, प्लस में आप सी लिख दोगे, मीन्स आपका answer e raise to power x square plus में सी integration कांस्टेंट आने वाला है। तो आप इस तरीके से कर सकते हैं बेटा जी, ठीक है, ओके। जल्दी से बताइए सभी बच्चे, क्या इतनी बातें समझ में आई है, क्या इतनी बातें सभी को समझ में आई? ये होता है integration बाय सब्स्टिट्यूशन मेथड। आपको कोई चीज पुट करनी पड़ेगी, खुद से देखना पड़ेगा कि हाँ यार अगर मैं टू एक्स स्क्वायर को पुट करूंगा तो ये सीधा सिंपल हो सकता है या नहीं, वो क्वेश्चंस की प्रैक्टिस से आएगा। अब एक very very important, very very important जो है हम यहाँ पे फॉर्मूला करेंगे, ठीक है। मतलब अगर आप लोगों के पास integration दे रखी हो बेटा जी यू वी डी एक्स ऐसे, मतलब प्रोडक्ट में अगर कोई चीज दे रखी है और उसकी integration तुम्हें करनी है तो कैसे करेंगे सर? डिफरेंशिएशन में तो हम क्या कर देते थे, यू को ऐसे रखते थे, डिफरेंशिएशन we की कर देते थे, प्लस we की जिसको देखो पहले हमने क्या किया, यू को एज इट इज रख दिया, वी की डिफरेंशिएशन करी। अब वी को एज इट इज रखेंगे प्लस करके और फिर डिफरेंशिएशन यू की कर देंगे ना। बट integration में ऐसा नहीं होता कि सीधा आप मल्टीप्लाई है तो डायरेक्ट ऐसा फॉर्मूला लगा दो। इसमें क्या होता है बेटा जी, इन यू और वी को डिफाइन करने का भी तरीका होता है कि किसको यू बोला जाएगा किसको वी बोला जाएगा, मतलब कि भाई किसको हम फर्स्ट बोलेंगे किसको हम सेकंड बोलेंगे, ठीक है। इसको डिफाइन करने का भी एक तरीका है, इसको डिफाइन करने का भी एक तरीका है।
ठीक है। तो वो तरीका क्या है बेटा जी, वो होता है आई लेट। क्या होता है, आई लेट होता है। जैसे कि I for inverse trigonometry functions, L for log functions, A for algebra जो इक्वेशंस की फॉर्म में होते हैं, है ना, और टी जो है वो क्या होगा, trigonometry, और ई इज फॉर एक्सपोनेंशियल, ठीक है। ये हमारा फर्स्ट बोलेंगे हम, ये सेकंड बोलेंगे, ये थर्ड बोलेंगे, ये फोर्थ बोलेंगे, ये फिफ्थ बोलेंगे, ठीक है। सर ये किस काम में आ रहा है वो तो बताओ। देखो बेटा, मान लो अगर तुम्हें बोला कि x sin x की आप लोग क्या करो, integration करो, x sin x की अगर आप लोग क्या करो, integration करो ऐसे, तो आपको क्या पता यार x की पहले करनी है, sin की पहले करनी है, तो आप इस फॉर्मूले से चेक करोगे, आई लेट फॉर्मूले से। तो इसमें जो पहले आ रहा है अलजेब्रा, मीन्स ये हमारा अलजेब्रा है, और sin x जो है हमारा trigonometry है, है ना, trigonometry में आता ना, तो इसका मतलब ये हमारा u हो गया और ये हमारा v हो गया। जो पहले आ रहा है उसको पहला फंक्शन बोलेंगे, जो दूसरा आ रहा है उसको दूसरा बोलेंगे। तो ये डिफाइन करता है आईलेट। अब इसको करने का भी एक तरीका है, ठीक है। जैसे कि मैंने लिखा integration करनी है मुझे किसकी, integration करनी है बेटा जी मुझे integration करनी है u v d x की, ठीक है। किसकी integration करनी है बेटा मुझे, u v d x की integration करनी है। तो जैसे वहां पे पहले को बाहर निकाल देते तो वैसे ही यहाँ पे करेंगे, पहले को बाहर निकाल देंगे, integration करेंगे v d x की, ठीक है। पहले को बाहर निकाला, integration कर दिया v d x का, माइनस लिखेंगे बेटा जी, याद रखना क्या लिखेंगे, माइनस लिखेंगे यहाँ पे, वहां पे प्लस लिखते थे बट यहाँ पे माइनस लिखेंगे। अब इसको एज इट इज यहाँ पे रख दो, ठीक है, u integration v ऐसे लिखा मैंने और साथ में यहाँ पे dx कर दिया। सिर्फ आपको क्या फर्क करना है यहाँ पे, जो ये बाहर वाला u है ना, इसको du by D x कर दो, है ना, ऐसे कर दो। देखो मैंने क्या किया, फॉर्मूला समझाने का तरीका है, वैसे तो आप फॉर्मूला रट सकते हो, आप लोगों की मर्जी है, मुझे उससे कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। तो भाई यहाँ पे पहले हमने क्या किया, जब पहला है उसको बाहर लिख दिया, फिर उसके बाद एज इट इज ऐसे लिख के जो बाहर वाला था मतलब ये यू था उसका डिफ्रेंशिएशन हमने कर दिया है। अब इसको आप बंद कर दो, बंद कर दो। अब आप इसको पूरे को क्या कर रहे हो, इंटीग्रेट कर रहे हो, किसके रिस्पेक्ट में, dx के रिस्पेक्ट में ही, ठीक है। तो इस तरीके से आप पूरे फॉर्मूले को याद कर सकते हो बेटा जी, ठीक है। तो ये है हमारा integration. इससे आगे बेटा पढ़ेंगे अभी हम लॉग फंक्शन। एक बार इसको एक बार से मैं करके दिखा देता हूं तुम्हें, ये जो x sin x हमने लिखा है इसको एक बार से करके दिखा देता हूं, ठीक है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे लिखूं, यहाँ पे कि integration अगर मैं करूं x sin x dx की, ठीक है, x sin x dx की अगर मैं integration करूं तो ये हमें पता है कि ये हमारा u है और ये हमारा v है। तो मैं क्या करूंगा, पहले u को एज इट इज रखूंगा, v की डिफ्रेंशिएशन और integration करूंगा माइनस, फिर du by D x करूंगा यहाँ पे, है ना, अंदर वो v dx है, और पूरे को ऐसे बंद करके, है ना, इसको integration करूंगा with respect to x d x, है ना, मतलब x कर रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू x कर रहे हैं तो dx लिख रहे हैं। तो इसका मतलब है कि x को मैं बाहर लिख रहा हूं, यस, integration साइन की इज व्हाट, साइन की integration बताइए। साइन का डिफरेंशिएशन कोस होता था, बट साइन का integration माइनस होगा, ठीक है। देखो ध्यान से, साइन का integration क्या होगा बेटा जी, माइनस होगा। साइन का integration क्या होने वाला है आप लोगों के पास, माइनस होने वाला है, माइनस कोस एक्स होने वाला है, ठीक है। चलिए क्या होने वाला है, माइनस कोस एक्स होने वाला है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे एक्स बाहर, यहाँ पे आ गया माइनस कोस एक्स, ठीक है। अब उसके बाद क्या करेंगे यार, हम करेंगे क्या, जो डी यू था, मतलब यू कौन है हमारा, एक्स, तो डी एक्स बाई में एक्स हो गया, integration ऑफ किसकी, वी डी एक्स की। तो integration we D x का मतलब साइन एक्स की integration कर रहे हैं, तो मतलब साइन एक्स की integration वही माइनस कोस एक्स, और इसको पूरे को बंद कर दो, इसको इंटीग्रेट करेंगे तो डी एक्स बनेगा। अब d x by d x is one हो गया, मीन्स आप लोग यहाँ पे इस पूरे फॉर्मूले को यहाँ पे लिख लो, एक्स माइनस कोस एक्स, ठीक है बेटा। फिर क्या है, माइनस integration कर रहे हैं, d x by d x one हो चुका है, माइनस आ गया बाहर, तो आप कर रहे हो कोस एक्स की integration, बात खत्म हुई। तो कोस को इंटीग्रेट करेंगे तो साइन एक्स मिल जाएगा, तो ये मिला आप लोगों के पास एक्स कोस एक्स, माइनस यहाँ पे है प्लस साइन एक्स हो गया, ठीक है, क्योंकि कोस की integration इज प्लस का साइन एक्स, कोस की integration इज प्लस का साइन एक्स, है ना। समझ में आया बेटा, यस और नो फटाफट से एक बार बताओ। तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो कि it is sine x minus x cos x, और प्लस में आप लोग लगा दो सी, integration कांस्टेंट। क्लियर है। इसके बाद करेंगे बेटा जी लॉग फंक्शन। तो नेक्स्ट करने वाले हैं बेटा जी लॉग फंक्शन को, ओके। और लॉग किस तरीके से लिया जाता है, इधर कैसे यूज करते हैं, कुछ वैल्यूज है जो आप लोगों को याद रखनी है, कुछ प्रॉपर्टीज है, साथ में एंटी लॉग भी सीखेंगे, ज्यादा बड़ा नहीं है, बिल्कुल छोटा सा रहने वाला है, ओके। चलिए तो देखते हैं कि सबसे पहले लॉग रिदम क्या होता है। देखो यार, logarithm is the inverse function of exponentiation, मतलब जो पावर वाले फंक्शंस है, जैसे कि हमने कोई भी पावर में लिख रखा है ऐसे two raise to power three, और इसका जो रिजल्ट आया वो एट आ गया, ठीक है। अब इसमें ध्यान देना कि क्या इंपॉर्टेंट है, जो ये एट है बेटा जी, ये क्या है, एक नंबर है। एट जो है वो क्या है, एक नंबर है, ओके। और ये जो टू है वो कौन है, बेस है। ये जो टू है ये कौन है, बेस है। और जो ये है ये कौन है बेटा जी, ध्यान से देखिएगा, ये पावर रहने वाला है। तो इसका उल्टा करना अभी, ठीक है, इसका क्या करना है, उल्टा करना है, क्योंकि ये हमने क्या लिखा हुआ है, ये जो हमने लिखा है ये क्या है, एक्सपोनेंशिएशन है, ठीक है। मतलब जो पावर की फॉर्म में है उसको इधर एक नंबर बनाया, इसका उल्टा करना है हमें। तो लॉग फंक्शन जो है इनवर्स है किसका, इनवर्स फंक्शन ऑफ एक्सपोनेंशिएशन। तो इसको लिखेंगे कैसे, इसको लिखते हैं बेटा जी लॉग, ठीक है। देखो जो बेस है उसको यहाँ पे लिखेंगे, ओके, और जो नंबर है उसको यहीं लिख देंगे, और यहाँ पे आ जाएगा क्या, थ्री आ जाएगा बेटा जी, यहाँ पे क्या आ जाएगा थ्री। मतलब कि बेस की पावर कितनी करें, बेस की पावर कितनी करे कि आंसर एट आ जाए। तो यहाँ पे आ गई है वो पावर, यहाँ पे आ गई है बेटा जी वो पावर, ठीक है। ध्यान से देखिएगा हम क्या कर रहे हैं, बेस की पावर कितनी करे कि आंसर एट आ जाए। तो हमने ये चीज करी है, ये होगा आपका लॉग फंक्शन, या फिर बोलोगे इस तरीके से आप लॉग में जो भी चीज़ें उसको ऐसे बता सकते हैं, ठीक है। समझ आया? वे two raise to power three है तो वो एट बन रहा है। अब एट रिजल्ट कब आएगा, कब आए? अगर मैं टू की पावर कितनी रखूं तो वो आएगा थ्री, ठीक है। मतलब आपको बोला जा रहा है कि भाई अगर बोल रहा है कि log eight with base two ये बोला जा रहा है, तो इसका मतलब मैं टू की पावर कितनी रखूं, वो पावर यहाँ पे आएगी, वो मैं रखूं फोर, नहीं तीन रखेंगे ना, एट बोला है तो तीन रखेंगे, एट बोला है तो तीन रखेंगे। तो इस तरीके से आपको लिखे जाते हैं लॉग फंक्शन। जो नोटेशन होती है वो किस तरीके से होती है बेटा जी, वो लिखी जाती है कुछ ऐसे कि लॉग, मैंने क्या लिखा, बी लिखा और यहाँ पे ए लिखा, तो इसको बोला कैसे जाता है, आप बोलोगे log b with base a, क्या बोलोगे बेटा जी इसको, log b with base a आप लोग बोलने वाले हो, ठीक है। इनवर्स कैसे है यार, देख लो ध्यान से, देखो यहाँ पे ये टू है, यहाँ पे ये टू है, उसकी पावर तीन है, बट यहाँ पे एक तरीके से दिख रहा है आप लोगों को पावर कितना यार एट है, आपको ऐसा लग रहा है, बट ये आंसर है कि ये आंसर आना चाहिए कि पावर कितनी रखते, ठीक है। तो इसलिए आप इसको इनवर्स बोल रहे हो, इनवर्स फंक्शन ऑफ एक्सपोनेंशिएशन है। नोटेशन क्या है, log b with base a ऐसे बोला जाता है, log b with base a ऐसे बोला जाता है बेटा जी, ठीक है। समझ में आया इतना, यस और नो? जैसे कि मान लीजिए मैंने ये लिखा है log a, मतलब log b अपॉन a है, अगर मैं इसको x के बराबर कर रहा हूं तो इसका मतलब क्या है कि a की पावर x करने से मुझे b मिल रहा, ठीक है, a की पावर x करने से मुझे b मिल रहा है, वही चीज तो ये यहाँ पे करी है बेटा जी, ठीक है। यहाँ पे बस आप लोगों को एक चीज का ध्यान रखना है, आप आप लोगों को यहाँ पे एक चीज का ध्यान रखना है कि जो बेस है, बेस जो है वो हमेशा क्या होगा, जीरो से बड़ा होगा और एक के बराबर नहीं होगा, ये याद रखना, ठीक है। बेस जो है ये चीजें याद रखनी है कि जीरो से बड़ा हो बट एक के बराबर ना हो, ओके। और जो बी है वो जीरो से बड़ा, मीन्स जो ये नंबर है वो ये जो नंबर आ रहा है, क्योंकि इधर तो हम पावर लिखेंगे ना, ये जो है ये तो पावर लिखेंगे हम, इधर जो ये नंबर है बी, बी जो है इसकी वैल्यू आपको पता होनी चाहिए कि जीरो से बड़ा होना चाहिए, और ए भी है वो जीरो से बड़ा हो बट एक के बराबर ना हो, ठीक है। समझ में आ गया। तो ये डेफिनेशन है एग्जैक्ट किसकी, लॉग फंक्शन की बेटा जी, ये एग्जैक्ट डेफिनेशन है किसकी, लॉग फंक्शन की। कुछ चीजें हैं जो आप लोगों को यहीं पे इन वैल्यू के हिसाब से जो है समझ लेनी है कि ये पॉसिबल नहीं है। जैसे यहाँ पे इन्होंने लिखा लॉग टू, यहाँ पे है माइनस टू, ठीक है। अब माइनस टू कौन है, वो बी है। बी हमने क्या बोला, जीरो से बड़ा होना चाहिए, ये माइनस है तो इसका मतलब ये नॉट पॉसिबल है, नॉट डिफाइंड है बेटा जी, नॉट पॉसिबल नॉट डिफाइंड बोल सकते हैं। यहाँ पे हमने लिखा log five with base one, but base जो है हमारा, देखो ए को हमने बेस बोला ना, तो वो जीरो से बड़ा हो बट एक के बराबर भी ना हो, तो ये नॉट डिफाइंड होगा। इसी तरीके से log four with base zero, अब भाई बेस को बोल दिया ना कि जीरो से बड़ा और एक के बराबर ना हो, तो यहाँ पे अगर जीरो लिख रहे हो तो ये भी नॉट डिफाइंड होगा बेटा जी, ठीक है। तो मेरे ख्याल से लॉग फंक्शन समझ में आ गया। इसी तरीके से जैसे यहाँ पे दे रखा है कि भाई लॉग sixteen with base two, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है कि जो आंसर आएगा वो पावर होना चाहिए, मतलब टू की पावर कितनी करूं, टू की पावर कितनी करूं, देखो आप दो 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 और दो करो, ठीक है, two two four, four two eight, eight two sixteen, तो यहाँ पे आप लिखोगे फोर होगा, ठीक है। मीन्स अगर आप यहाँ पे ये लिखना चाहते हो कि two raise to power four है तो ये सोलह हो, है ना, मतलब एक्चुअल में ये चीज थी एक्सपोनेंशिएशन, उसको लॉग फॉर्म में हमने ऐसे लिख दिया है बेटा जी, उसको लॉग फॉर्म में हमने ऐसे लिख दिया, ठीक है, समझ में आया। ये होता है लॉग बनाने का तरीका, करने का तरीका, ठीक है। हमें Physics में बस इतना ही पता होना चाहिए कि लॉग को कैसे लिखा जाता है, बोला जाता है, कुछ रिजल्ट्स हैं जो आपको याद आने चाहिए, और यहाँ पे कुछ प्रॉपर्टीज हैं बेटा जी। ओके, प्रॉपर्टी नहीं, बट उससे पहले आपको दो लॉग सबसे ज़्यादा यूज हो रहे होंगे, और उसमें भी सबसे ज़्यादा ये वाला लॉग यूज हो रहा होगा बेटा जी, ये वाला जो लॉग है ये सबसे ज़्यादा यूज हो रहा होगा, ठीक है। हम यहाँ पे अपने कोर्स के अंदर Physics के अंदर दो लॉग को पढ़ रहे होंगे, लॉग फंक्शंस को, ठीक है। वो कौन कौन से होंगे, एक होगा बेटा जी कॉमन लॉग और एक होगा नेचुरल लॉग, ठीक है। सबसे ज्यादा तुम्हें ये दिख रहा होगा कई बार, ओके। तो जहां पे बेटा जी आपको लिखा मिले लॉग x with base ten, जहां पे तुम्हें लिखा मिले कि लॉग x या कुछ भी यहाँ पे चीज लिखी हुई है और बेस यहाँ पे टेन आ जाए, तो वो कौन है, वो कॉमन लॉग आपने बोलना है। वो कौन सा लॉग बोलना है बेटा जी, आपने कॉमन लॉग बोलना है। लेकिन अगर आप लोगों के पास कुछ ऐसा आ जाए कि log x with base e आ जाए, ठीक है, विद बेस ई आ जाए, या फिर एल एन एक्स आ जाए, क्योंकि इसको यही बोलते हैं, लॉग ई को हम एल एन भी लिख सकते हैं। तो अगर यार आपके पास लॉग ई मतलब log x with base e आ जाए या एल एन एक्स आ जाए, तो उसे हम बोलते हैं नेचुरल लॉग बेटा जी। क्या बोलते हैं, नेचुरल लॉग बोलते हैं, ठीक है। ये एल एन एक्स को क्या बोला जाएगा, लॉग नेचुरल एक्स, ओके। और यहाँ पे बेस कौन है यार, यहाँ पे बेस है, ये जो नीचे वही बेस है, यहाँ पे कॉमन वाले में कौन है, बेस टेन है, यहाँ पे बेस ई है। अब इस ई को क्या बोला जाता है बेटा जी, इस ए की ना एक वैल्यू है, ये कांस्टेंट है, जिसको हम क्या बोलते हैं, यूलर्स कांस्टेंट बोलते हैं या नेपेरियंस कांस्टेंट बोलते हैं। वैल्यू आपके सामने two point one seven eight approximate value है, इसको एक बार से देख लेना, कई बार यूज हो जाती है कि टू पॉइंट सेवन वन एट ये आप लोगों के पास वैल्यू रहने वाली है, पूछी नहीं जाएगी, बस आपको पता होना चाहिए कि भाई ई की वैल्यू कितनी होती है। तो समझ में आया, जब भी बेस कितना टेन है तो वो कॉमन लॉग है, जब भी बेस ई है तो आपका नेचुरल लॉग है, या फिर एल एन एक्स इसको लिख सकते हैं, मतलब एल एन लिख सकते हैं, लॉग ई को एल एन लिख सकते हैं। अब कुछ प्रॉपर्टीज है, जैसे कि अगर मान लो आप लोगों के पास दे रखा है लॉग एम एन ऐसे दे रखा है और यहाँ पे बेस ए है, मतलब ये प्रोडक्ट में दे रखे हैं बेटा जी, तो जब भी प्रोडक्ट में दे रखे हैं आप उनको प्लस में लिख सकते हैं, आप उनको प्लस में लिख सकते हैं बेटा जी। कैसे लिख सकते हैं, प्लस में लिख सकते हैं, ओके। इसके अलावा अगर मान लो अगर मान लो ये बाय की फॉर्म में हो, बटा की फॉर्म में हो, एम बाय एन की फॉर्म में हो, तो क्या करेंगे, तो log m by n with base a है, तो आप क्या करोगे, वही माइनस लिख दोगे, मतलब आप इसको ऐसे लिखोगे, जैसे ये लिखा मैंने log, यहाँ पे लिखा m बाय में n और ये विद बेस a लिख रहा हूं मैं, तो इसका रिजल्ट जो आएगा वो आएगा log m with base a minus log n with base a, ये माइनस की फॉर्म में आ जाएंगे बेटा जी, ठीक है। अगर पावर दे रखी हो भाई, अगर पावर दे रखी हो तो पावर आगे आ जाएगी, ठीक है, पावर क्या हो जाएगी बेटा जी, आगे आ जाएगी। उसके बाद अगर मान लो बेस की ही पावर दे रखी हो, मान लो बेस की ही पावर दे रखी हो, तो वो आगे आएगी बट वन अपॉन की फॉर्म में लिखी जाएगी, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे लिखा क्या है, यहाँ पे लिखा है log b लिखा, यहाँ पे जो बेस है a जो है उसकी पावर m लिखी हुई है, उसकी पावर m लिखी है, तो क्या होगा, आप पावर को आगे ही लिखोगे, जैसे यहाँ पे आप पावर को आगे लिख रहे हो, बट वो वन अपॉन की फॉर्म में लिखोगे, तो ये वन बाय एम लिखा जाएगा। बाकी सारी चीजें वही, log a मतलब log b with base a ऐसे लिखा जाएगा बेटा, ठीक है। यस और नो फटाफट से बताइए। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है बेटा जी आप लोगों के सामने, मान लो आप लोगों के सामने कोई नंबर दिया हुआ है, ठीक है, मतलब जो बेस दिया हुआ ना उसी को आगे रखा हुआ है, जैसे कि ये ऐसे बोल रहा है, जैसे कि मान लो आपने ए लिखा और उसके ऊपर लिखा है log b with base a लिख दिया है, ऐसा ही दे रखा, मतलब यहाँ भी सेम और यहाँ भी सेम है, मतलब जिसकी पावर हम कर रहे हैं वही बेस में है, जिसकी पावर हम कर रहे हैं, जिसकी पावर हम कर रहे हैं वही बेस में है, तो सीधा आप लिखो बी आंसर हो जाएगा, मतलब ये जो है ये हो जाएगा आंसर आप लोगों के पास, क्लियर। इसी तरीके से मतलब अगर मान लो ए की पावर में log मैं c लिखूं और बेस उस टाइम पे b कर दूं तो क्या होगा, तो क्या होगा बेटा जी, देखो पहले क्या लिखा था हमने, b, मतलब अगर बेस और पावर दोनों सेम है, मतलब बेस और जिसके ऊपर लगा हुआ है वो दोनों सेम है, तो आपने सीधा b लिख दिया था वहां पे, ठीक है। तो यहाँ पे भी यही होने वाला कि भाई c तो लिखेंगे हम, c तो लिखेंगे क्योंकि यहाँ पे c है तो c तो लिखेंगे क्योंकि वही टाइप की पोजीशन है, बट अब करने वाले क्या हैं, ये लिखेंगे साथ में इसकी पावर हो जाएगी log b और ये a हो जाएगा। ये सारे रिजल्ट है बेटा जो आपको याद रखने हैं। मोस्टली कौन कौन से यूज होते हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, और बस ये तीसरा हो गया, ये यहाँ पे ये वाला भी यूज होता है बेटा जी, ठीक है। यहाँ पे क्या बोला जा रहा है ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे बोला जा रहा है कि अगर मान लीजिए log b with base a लिखा हुआ है तो आप इसको वन अपॉन फॉर्म में अगर लिखना चाहते हैं तो आप इसको log कैसे लिख सकते हैं, a with base b लिख सकते हैं, ठीक है। ये वाला रिजल्ट मैं बोल रहा हूँ, ठीक है, ये वाला रिजल्ट मैं बोल रहा हूँ बेटा, ठीक है, ओके। इस रिजल्ट को मैंने पहले बता दिया है, ठीक है बेटा। इतना समझ में आया कि अगर मान लो मुझे दिया है log b with base a, तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, one upon log a with base b लिख सकता हूँ, विद बेस b लिख सकता हूँ। ऐसे ही आप लोग इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि log b दे रखा है बेटा जी और यहाँ पे बेस a दे रखा है, तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो log b और यहाँ पे मैं अगर लिखूं log a तो कुछ गलत नहीं है, बट आपको बेस कुछ भी एक नंबर लेना होगा, आर्बिट्रेरी बेस यहाँ पे होगा, ठीक है। मतलब देखो log b with base c, log a with base c, तो आप ऐसे भी लिख सकते हो, मतलब इसी रिजल्ट को आप ऐसे भी लिख सकते हो, इसी रिजल्ट को आप ऐसे भी लिख सकते हो। क्लियर है। अब अगर मान लो कुछ ऐसे आ जाए, x की पावर में आ जाए, तो वही है भाई, पावर आगे आ जाएगी। यहाँ पे लिखेंगे log, जो x है उसका मॉडुलस लिखेंगे, मतलब मैग्नीट्यूड लिख के, और यहाँ पे बेस a कर देंगे। तो ये रिजल्ट है, ये प्रॉपर्टीज है जो आप लोगों को याद कर लेनी है बहुत अच्छे से, ठीक है बेटा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिएगा। नेक्स्ट आता है बेटा जी एंटी लॉग। एंटी लॉग किस तरीके से कंसिडर किया जाता है। देखो आपने लिखा था, आपने लिखा था बेटा जी, आपने लिखा था कि लॉग, आपने सिंपली लिखा लॉग x लिखा, यहाँ पे आपने विद बेस लिखा, मतलब आपने लिखा log x with base a, वो किसके बराबर लिख दिया आपने, मान लो आपने लिख दिया y के बराबर लिख दिया। आपने क्या किया था कि एक्सपोनेंट का उल्टा किया, वो लॉग बन गया। अब लॉग का एंटी लॉग ले रहे हैं, है ना। तो एक मतलब हम क्या कर रहे हैं भाई, लॉग को दोबारा एक्सपोनेंट में लिखना चाह रहे हैं। हम यही बोल रहे हैं ना कि लॉग को दोबारा एक्सपोनेंट में लिखना चाह रहे हैं। मतलब अगर मैं इसको लिखना चाहूंगा दोबारा एंटी लॉग की फॉर्म में, देखो ये आंसर है क्या, ये आंसर है क्या, क्योंकि ये तो क्या होता है, पावर होती है। सुनो ध्यान से, ये क्या होता है बेटा जी, पावर होती है। ये आप लोगों के पास नंबर होता है, है ना, ये आप लोगों के पास क्या होता है, नंबर होता है बेटा जी। और ये आप लोगों के पास क्या होता है बेटा जी, बेस होता है। ये क्या होता है बेटा जी, बेस होता है, ठीक है। तो आप क्या करते हो कि नंबर की पावर बनाएं तो वो कितना, एक मिनट, बेस की पावर बनाएंगे ना, सो सॉरी, बेस की पावर मतलब ए की पावर y करें तो आपके पास x आ जाता है। ये लिखते हो आप एक्सपोनेंट में, यही करते थे, उसका उल्टा आप लॉग कर देते थे, है ना। तो एंटी लॉग में यही तो करना है। एंटी लॉग में क्या लिखेंगे, एंटी लॉग लिखेंगे बेटा, बेस वही रहेगा, ठीक है, जो यहाँ है वो यहाँ आ जाएगा और यहाँ वाला यहाँ आ जाएगा। तो आप लिखोगे y is equal to x, y is equal to x। देखो आपने वही काम किया है, आपने वही काम किया है कि a raise to power y वो x बन गया है, a raise to power y वो x बन गया है। क्लियर है, यस और नो? ओके बेटा, इस तरीके से आप लिख सकते हैं। जैसे कि मान लो आप लोगों के पास एक एग्जाम्पल है कि आपने लिखा log 16 विद बेस 2, तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे, 4 लिखोगे, क्योंकि भाई दो की पावर कितना करें, दो की पावर कितना करें कि आंसर 16 आ जाए। अब इसका मुझे एंटी लॉग करना है, तो एंटी लॉग के लिए मैं क्या करूंगा, एंटी लिखूंगा, एंटी लॉग, ठीक है, वही बेस है। यहाँ पे अगर मैं 4 लिख दूं तो आंसर 16 ही आएगा कि भाई 2 की पावर 4 अगर मैं करूंगा तो आंसर 16 बनने वाला है, ठीक है। तो वही मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। ये होता है तरीका, ठीक है बेटा, ये होता है आप लोगों के पास तरीका। अब जैसे हमने नोटेशन लॉगरिथमिक की लिखी थी, वैसे ही एंटी लॉग की भी नोटेशन होती है। जैसे कि हमने यहाँ पे एक फंक्शन माना जी एक्स, है ना, तो ये हो गया क्या है कि ये एंटी लॉग अगर मुझे लिखना है, एंटी लॉग X with base a मुझे लिखना है। तो यहाँ ये नोटेशन तो तुम्हें पता लग गई है, ऑलरेडी पता लग गई है कि इसको लिखना कैसे है, लेकिन इसमें ये जो बेस है, ये जो ये नंबर है, मतलब उसकी पावर कितनी है, उसके बारे में यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं। जैसे कि x क्या होना चाहिए, कोई भी एक रियल नंबर हो सकता है, ठीक है, और a जो बेस है वो क्या होगा, जीरो से बड़ा होगा और नॉट इक्वल टू वन होगा बेटा जी, नॉट इक्वल टू वन होगा। इससे पहले हमने बेस के बारे में क्या पढ़ा था, लॉग फंक्शन में हमने बेस के बारे में क्या पढ़ा था बेटा जी, लॉग फंक्शन में हमने बेस के बारे में क्या कुछ पढ़ा था कि बेस जो वो जीरो से बड़ा हो, है ना, बेस जो हो जीरो से बड़ा हो, नहीं बेस, हाँ बेस, बेस जो जीरो से बड़ा हो और साथ में क्या हो बेटा जी यहाँ पे वो वन से वन के बराबर भी ना हो। वही चीज़ वहां पे लिख रहे हैं हम, क्योंकि बेस को तो छेड़ा ही नहीं है हमने, बेस को तो हमने छेड़ा ही नहीं है, ठीक है। यहाँ पे आ जाओ, ओके। तो यहाँ पे वही है कि ए जो है जीरो से बड़ा हो और वन के बराबर भी ना हो, और जो x है, ये जो x हम लिख रहे हैं, ये वाला जो x है, ये कोई भी आर्बिट्रेरी नंबर, मतलब कोई भी रियल नंबर हो सकता है। ओके बेटा, समझ में आई। कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट है जो आप लोगों को याद रख लेने हैं बहुत अच्छे से, जो आप लोगों को बहुत अच्छे से याद रख लेने हैं बेटा जी, ठीक है। जस्ट अ मिनट, हम्म चलो, तो बहुत अच्छे से याद रखने कौन कौन से रिजल्ट। जैसे कि आप लोगों के पास रिजल्ट होता है लॉग, अब लॉग वाले रिजल्ट में तुम्हें बता रहा हूँ, log ten with base, sorry log two with base ten अगर तुम लिख रहे हो तो ये पॉइंट थ्री जीरो वन जीरो की फॉर्म में आपको वैल्यू याद रखनी पड़ेगी। ऐसे ही अगर आप लॉग थ्री विद बेस टेन लिख रहे हो तो आपके पास पॉइंट फोर सेवन सेवन वन, ये अप्रोक्सीमेट वैल्यू है बेटा सारी, एक ऐसी वैल्यू है बेटा जी, अप्रोक्सीमेट वैल्यू है। ऐसे ही एल एन टू मतलब log two with base e, इसकी बात हो रही है, log two with base e इसकी बात हो रही है, तो उसकी वैल्यू पॉइंट सिक्स नाइन थ्री होगी। और जो एल एन टेन है means log ten with base e, ठीक है, उसकी वैल्यू टू पॉइंट थ्री जीरो होगी। और ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, हम Physics में बहुत सारी चीज़ों को यूज कर रहे होंगे और इस फॉर्म में वो आंसर आप लोगों के पास आ रहे होंगे। बस याद रख लेना यार, ये आपके नेचुरल लॉग हैं, इधर कॉमन लॉग लिखे हुए, इधर आप लोगों के कॉमन लॉग लिखे हुए, ठीक है। इतनी बात से समझ में आई, ठीक है बेटा। तो ये होता है एंटी लॉग करने का तरीका। हमें सिर्फ Physics में इतना ही आना चाहिए, इससे ज़्यादा की हमें ज़रूरत नहीं है। तो बेटा अभी हमने इस लेक्चर के अंदर क्या क्या निपटा दिया, हमने इस लेक्चर के अंदर बेटा जी trigonometry निपटा दिया, ठीक है। साथ में हमने निपटाया ग्राफ्स को, जो कि सिंपल है, बस आपके पास फोटोज होती है उनको याद रखना है, उनकी इक्वेशंस को याद रखना है, ठीक है, ग्राफ्स को। दूसरा हमारे पास क्या था, डिफरेंशिएशन था बेटा जी। दूसरा हमारे पास क्या था, डिफरेंशिएशन। और तीसरा हमारे पास क्या था, integration. तीसरा हमारे पास क्या था, integration, ठीक है बेटा। और उसके बाद हमने किया अभी integration, और उसके बाद हमने किया क्या, लॉग फंक्शन, ठीक है, और उसके बाद एंटी लॉग। तो ये सारी चीज़ें आपके बेसिक में आ गई है। इसके अलावा जो वेक्टर्स है वो हमारा नेक्स्ट लेक्चर होगा बेटा, क्योंकि वेक्टर्स को अलग से करवाया जाएगा, क्योंकि वो मोशन इन ए प्लेन में भी आता है, तो वो नेक्स्ट कोई भी लेक्चर आएगा जब उसके अंदर करवा दिया जाएगा आप सभी को। ओके, तो कैसी लगी ये बेसिक ऑफ Physics की वीडियो? और डरना नहीं है यार, मिलके फोड़ेंगे बोर्ड एग्जाम 2024 को, सॉरी 24 नहीं 2025 को। और ये जो चीज़ मैंने आप लोगों को करवाई है सिर्फ बोर्ड एग्जाम तक सीमित नहीं है, ये आप आपका जो नीट एग्जाम है उसके लिए भी यूज कर सकते हैं इस चीज़ को। ओके, चलिए इसी के साथ इस वीडियो सेशन को करते हैं समाप्त। मिलते हैं जल्दी से नए सेशन में। सो बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।